बारे में कुछ तो करना पड़ेगा। तो इनके बारे में थोड़ा तो यार हम लोगों को सोचना पड़ेगा। आप लोगों को जब भी मौका मिले एक छत पर कम से कम कोई भी आप लोग बर्तन रख सकते हैं, कोई मिट्टी का कोई बर्तन रख सकते हैं जिसमें पानी वगैरह रख सकते हैं। तो ये बहुत ही ज़्यादा इनके लिए फ़ायदेमंद रहता है, क्योंकि हर जगह आज के डेट में कंकड़ की रोड आप लोगों को दिखाई देती है, हर जगह पत्थर आप लोगों को लगे हुए मिलते हैं, मतलब खड़ंजा जगह देखे देखने को मिलेगा आप लोगों को। मतलब जहाँ कच्चा रहता था ना पहले पानी भर जाता था, पानी इनकी पूर्ति होती रहती थी। आसपास में आप लोगों ने गाँव के अंदर भी देखा होगा तालाब तक भी हम लोगों ने ख़त्म कर डाले हैं। तो ये थोड़ा सा एक ह्यूमन नेचर दिखाते हुए कम से कम ये हमारी रेस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। और एक छोटी सी बात मैं बताऊँ, इस गिलहरी के साथ में मैं कैसे कनेक्ट कर पाया। जब गांव में मतलब बेसिकली मैं रहता था, पढ़ाई करते थे तो नीम के पेड़ के नीचे बैठकर, और नीम के पेड़ पर आप लोगों ने देखा होगा अक्सर काफ़ी सारी गिलहरी पाई जाती हैं। तो वहाँ पर मतलब कंडीशन ये रहती थी कि ज़रा सा भी हाथ हिला दें या फिर चारपाई के आसपास घूम रही है नीम्बोलियाँ खाती हुई, ज़रा सा भी उठ के चलें तो तुरंत भाग जाती थी। और यहाँ पर ये खुद आकर पानी मांग रही है। तो ये थोड़ा कुछ ना कुछ करना चाहिए, ठीक है। और ये चीज़ें आप लोग भी फील कर सकते हैं। आप लोग अगर किसी आसपास में कुत्ता घर पे आके बैठा है तो उसको रोटी रोटी डाल दी, तो ये इस तरीके से आप लोग मतलब थोड़ा बहुत यार इतना तो कम से कम, क्योंकि हम लोगों ने ये सिचुएशन क्रिएट किया है, तो कम से कम थोड़ा तो इंसानियत हम लोगों को दिखानी पड़ेगी। आज है तेरह September, बहुत ही शानदार आज के डिस्कशन रहने वाला है, सुनकर आप लोगों का मज़ा आ जाएगा। ये जो बैलेंस डाइट है ना, आप लोग जो अगर कंप्लीट बैलेंस डाइट ये लेंगे जो मैं आप लोगों को प्रोवाइड कराने वाला हूँ ना, तो पेट खराब होगा, सेहत की सेहत बनेगी, नौकरी की नौकरी मिलेगी, ज्ञान का ज्ञान बढ़ेगा <laughs> और ज़िंदगी जीने में मज़ा आएगा। तो इसको पूरा एंड तक देखेगा, बहुत कुछ आप लोग यहाँ पर नया सीखने वाले हैं। और जो नया सीखेंगे उसको ज़िंदगी में इंप्लीमेंट भी करने की कोशिश करना, क्योंकि जैसे जैसे यार चीज़ें आप लोग सीखते हो ना, जितना आप लोग उसको इंप्लीमेंट करोगे उतने ही लंबे समय तक याद रख पाओगे। इसी के साथ में कैसा रहा आप लोगों का कल का दिन ये ज़रूर बताना, और आज का दिन आप लोग कैसे यूटिलाइज़ करने वाले हो उसके बारे में ज़रूर बताना। कितने घंटे आप लोग स्टडी कर रहे हो उसका एक अपने पास में खाका रखना, और नीचे कमेंट बॉक्स में भी आकर आप लोग बेसिकली बता सकते हैं हाँ कितना कुछ आप लोगों ने किया है। क्योंकि पब्लिकली अगर कुछ लिख देते हो ना आप लोग, तो ये आप लोगों के एक रेस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है कि हाँ यार अब लिखा है तो कुछ करना पड़ेगा। जैसे कि एक बच्चा बोला है सर कल जो है थोड़ा लेट हो गया, मैं मैं छः बजे नहीं उठ पाया, तो यहाँ पर मुझे क्या करना चाहिए, मैं दो तीन दिनों से ट्राई कर रहा हूँ तो मैं छः बजे उठ ही नहीं पा रहा हूँ। तो यार आप लोग ना जब लगे कि लेट हो गए हैं थोड़ा सा, तो नीचे कमेंट बॉक्स में आकर सॉरी लिखो खुद से कि हाँ सॉरी आज मैं लेट हो गया, कल से मैं टाइम पे आऊँगा या आऊँगी। आप लोग देखना दो तीन दिन अगर आप लोग ऐसा करोगे तो आप लोग अंदर से फील होगे कि यार आज फिर सॉरी लिखना पड़ेगा। तो आप लोगों को अंदर से ये चीज़ फील होनी स्टार्ट होगी और आप लोग काम को करना स्टार्ट कर दोगे। और ये इसके लिए नहीं है, आप लोग किसी भी काम को अगर करते हो तो उसके लिए आप लोग कुछ ना कुछ ऐसा क्राइटेरिया रखो ताकि आप लोगों को वो काम करते हुए शर्म आए और वो काम आप लोग करने लगो। आप लोग एक इंटरेस्टिंग चीज़ देखो, आप लोग मॉर्निंग में सो रहे हो, आप लोगों के घर वाले मम्मी पापा आप लोगों को आकर उठा रहे हैं, एक तो वो है।
दूसरा यह कि मम्मी पापा से पहले आप लोग उठ गए हो और आप लोगों के उठने से, मम्मी पापा के उठने से पहले आप लोग उठकर पढ़ाई कर रहे हो, तो सोचो कि जब मम्मी पापा या घर में कोई भी ऐसा बड़ा बुजुर्ग आप लोगों को देखता है, कितना अच्छा लगेगा उसको कि यार देखो कितना लगन से पढ़ रहा है, हमने उठाया भी नहीं, अपना आप ही उठ के बैठ जाता है। चार आदमी को जाकर बताएंगे वो कि यार बच्चा ना बहुत पढ़ रहा है आजकल, सुबह बिना उठाए उठ जाता है, तो उनको अंदर से अच्छा फील होगा। कम से कम यार ये तो छोटी छोटी चीज़ है ना, आप उनको अच्छा फील करा सकते हो। अगर अभी और कुछ नहीं कर सकते तो एक रेस्पॉन्सिबल पर्सन बनकर आप लोग उनकी ज़िंदगी में कुछ अच्छा फील करने का उनको मौका दे सकते हो, है कि नहीं? तो ये काम आप लोग जरूर करिए, कम से कम एटलीस्ट इतना आप लोग कर सकते हैं। और वास्तव में यार मम्मी पापा को बहुत अच्छा फील होता है अगर आप लोग उनसे पहले उठकर पढ़ रहे हो बैठ के, ठीक है। तो ये आप लोग काम जरूर करिए। अगर आपका दिल और दिमाग मान ले तो आप कुछ भी कर सकते हैं। जिसको लगता है ना कि ये काम मेरे से नहीं होगा, एक बार सोच के तो देखो, उसके लिए एक उसके लिए एनर्जी तो लेकर आओ। अगर एनर्जी भी नहीं लेकर आ पा रहे हो, सोच भी नहीं पा रहे हो, तो फिर आप लोग गलत डायरेक्शन में चल रहे हो, फिर कुछ और काम आप लोग करना चाहिए। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो लाइफ में इंप्लीमेंट कर कर आप लोग आगे बढ़ सकते हैं। कई सारे लोग हैं जो बोलते हैं सर इस इसको कैसे करना है। कोई भी काम को करने का सीधा सीधा तरीका ये होता है, या तो जिस किसी ने वो काम कर रखा है उसको देख लो कि उसने कैसे किया है, उसको बिल्कुल ऐसे मत करो कि जैसा उसने किया वैसे हमको करना है। अपना खुद का पैटर्न एक सेट करो और फिर उसके हिसाब से चलना स्टार्ट करो। दुनिया भर के टॉपर्स के इंटरव्यू आप लोगों को मिल जाएंगे। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो ज़िंदगी में आप लोगों को सही डायरेक्शन दे सकती हैं। पर लेकिन इसके लिए आप लोगों के दिल के और दिमाग के अंदर भी एक चीज़ सेट होनी चाहिए कि ये चीज़ करनी है और इसी से मेरी ज़िंदगी बदलनी है, वरना तो चीज़ें ऐसी ही चलती रहेंगी। टाइम एक डेट आज चेंज होगी, एक कल को चेंज हो जाएगी, एक परसों को चेंज हो जाएगी, तो ऐसे ही चलती रहेंगी, कुछ नहीं बदलेगा जब तक आप लोग खुद को नहीं बदलोगे। छोटी सी चीज़ बदलो आज से, जैसे मॉर्निंग में उठ के टाइम पे काम स्टार्ट करना है, अपना टाइम टेबल फॉलो करना है। अब तो रीज़न भी है आप लोगों के पास में डेली छः बजे एग्जैक्ट घड़ी मिला सकते हैं आप लोग, इस तरीके से वीडियो आ रही है, तो इसलिए इसको आप लोग इंप्लीमेंट कर सकते हैं, ठीक है। पर्सन इन न्यूज़ बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है, स्पोर्ट्स से रिलेटेड है यहाँ पर, और थोड़ा सा आप लोगों को हिंट भी मिल जाएगा इनका ये पर्टिकुलर एरिया देख के। <laughs> चलिए बताइए इनका नाम क्या है, अभी रिसेंटली क्यों न्यूज़ में है बताइएगा जरा, तो देखता हूँ कौन यहाँ पर इनके बारे में बताता है, और मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि इनके बारे में आप लोग जरूर बताओगे। वीडियो के ड्यूरेशन में जो भी क्वेश्चन पूछूंगा उनके आंसर आप लोग जरूर देना। और वो नहीं कहते गड्डी थोड़ी लंबी चलने वाली है तो इसलिए पेटी बांध लेना, बीच में जिसको उतरना हो तो प्लीज़ पहले उतर जाना, क्योंकि रास्ते में गड्डी रुकेगी नहीं, पूरा काम पूरे टारगेट तक पहुंचने के बाद में ही रुकेगी, ठीक है। शानदार तरीके से आंसर दिए गए यहाँ पर रोहित बिष्ट के द्वारा, काफ़ी अच्छा लगा। कई दिनों से ढूंढ रहा था कोई ऐसा लड़का भी जो कंप्लीट आंसर दे, तो वो मुझे मिला, तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा, क्योंकि मैक्सिमम लड़कियां पार्टिसिपेट कर रही है। आप लोगों ने देखा हो कई दिन से मैं लगातार लड़कियों के आंसर उठा रहा था, ठीक है, क्योंकि मैं कई बार ढूंढता हूँ लड़कों का मिलता ही नहीं है, अगर मिलता भी है तो आधा अधूरा मिलता है, पूरा आंसर बहुत कम मिलता है। तो मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि कम से कम पार्टिसिपेट तो करो यार। तो बहुत ही डिटेल में अच्छे से आंसर दिए, कल की वीडियो के नीचे पिन कर दिए, जाकर आप लोग देख सकते हैं, ठीक है।
इसी के साथ में वीडियो के एंड में आप लोगों को वोकेबलरी बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, कुछ इंटरेस्टिंग आर्टिकल भी आप लोगों को जानने को मिलेंगे। तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि वीडियो के एंड तक देखिएगा, कुछ ऐसे क्वेश्चन होंगे जो कि आप लोगों को बहुत कुछ सिखा कर जाने वाले हैं, ठीक है। एक काफ़ी इंटरेस्टिंग आर्टिकल होगा, जितना हरामी यूएसए है उतने ही हरामी यूएसए के कछुए भी हैं। <laughs> इन कछुए के बारे में आप लोगों को बताऊंगा, इंटरेस्टिंग चीज़ है, ये क्या क्या हरकतें यहाँ पर मचा रहे हैं या फिर बोलो क्या क्या गंद फैला रहे हैं हमारे देश के अंदर में। एक पर्टिकुलर स्कीम के बारे में आप लोगों से बात करूंगा, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना, इसके बारे में कुछ बेसिक बातें मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन रहेगी कि इलीगल लोन ऐप जो कि आज के डेट में देखने को मिलते हैं, उनसे कैसे आप लोगों को, उनसे कैसे बचना है आप लोगों को, और दुनिया भर के ऐसे ऐप आज की डेट में आप लोगों को देखने को मिलते हैं। इसी के साथ में और भी बहुत सारी छोटी छोटी न्यूज़, कुछ क्वेश्चंस भी आप लोगों के रहेंगे, पर पहले डिटेल में हम लोग डिस्कस करेंगे डिटेल वाली न्यूज़, ठीक है। कल जो है पूरे दिन वायरल रहा ये पर्टिकुलर टॉपिक Gyanvapi मस्जिद। तो ये जो Gyanvapi मस्जिद है यहाँ पर, इसके लिए पर्टिकुलर बच्चे ने मुझे मेल किया कि सर प्लीज़ इस टॉपिक को एक बार बता देना, क्योंकि ये टॉपिक जो है मैंने आज तक सुना नहीं है। तो मैं डिटेल में इस टॉपिक को कवर करने वाला हूँ, सारी बातें बताऊंगा और बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन के साथ में आप लोगों को चीज़ें समझाऊंगा और पॉलिटी के साथ में इस टॉपिक को कवर कर, कनेक्ट करके भी दिखाऊंगा। जब तक आप लोग सिलेबस के पार्ट में किसी टॉपिक को कवर नहीं कर पा रहे हैं कि किस पार्ट में ये टॉपिक बनता है, तब तक उस चीज़ का मतलब नहीं बनता है। जैसे यहाँ पर रिलीजन के बारे में बात की जा रही है तो आप लोग जीएस पेपर टू के साथ में कनेक्ट कर सकते हैं। सोसाइटी के बारे में बात की जा रही है, जीएस पेपर वन के साथ में कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये क्या चीज़ें होती हैं, ये होती है कि आप लोग टॉपिक को समझ पा रहे हो कि एक टॉपिक किस पर्टिकुलर पार्ट से आता है, ठीक है। तो अभी बात करूँ Gyanvapi मस्जिद, तो ये आज का नहीं, काफ़ी पुराना इशू है यहाँ पर। अभी ये कुछ दिनों पहले अगस्त में भी ये न्यूज़ में था, उस टाइम पर यहाँ पर ये बोला गया था कि ये जो Gyanvapi मस्जिद है यहाँ पर, ये Gyanvapi मस्जिद बनाई गई है, इसका एक मंदिर को बेसिकली यहाँ पर तोड़कर उसके ऊपर बनाई गई है। और इसके लिए कुछ ऐसा नहीं कि आप लोगों को चेक करने की जरूरत है कि मंदिर तोड़ा गया नहीं तोड़ा गया। इसके पीछे अगर आप लोग जाओगे तो आप लोगों को इस तरीके का स्ट्रक्चर देखने को मिल जाएगा, यानी कि यहाँ पर पहले मंदिर था, इसको तोड़कर यहाँ पर मस्जिद बना दी गई है। तो लोगों को आंखों से साख साख जो एक तरीके से यानी एक तरीके से सबूत दिख रहे हैं कि हाँ ये मंदिर था, वरना कई सारे जैसे ऐसे भी सबूत हैं कि पूरी की पूरे मंदिर को ऊपर से तोड़ के मतलब उसका ना नींव के ऊपर मस्जिद खड़ी कर दी, तो वो एक अलग चीज़ है, पर यहाँ पर साफ साफ दिख रहा है। तो यहाँ पर लोग जो हैं दोनों श्रद्धा के हैं, हिंदू भी हैं मुस्लिम भी हैं। तो मुस्लिम अपने तरीके से चीज़ों को लेकर चल रहे हैं, हिंदू अपने तरीके से लेकर चल रहे हैं। तो हुआ क्या था, अभी केस ये हुआ था कि जो हिंदू कम्युनिटी है वो कोर्ट में चले गए और उनके द्वारा बोला गया कि हमको भी इस पर्टिकुलर जो Gyanvapi मस्जिद के अंदर का जो एरिया है, हमको भी वहाँ पर जो अर्चना आरती पूजा करने का थोड़ा सा एक तरीके से जगह मिले, मतलब हम भी चाहते हैं कि हम भी यहाँ पर अपना जो मंदिर है यहाँ पर उसको एक तरीके से रेस्पेक्ट दें। तो ये पर्टिकुलर केस जो है यहाँ पर फिर ये बन गया कि एक तरीके से जो मुस्लिम कम्युनिटी है उनका ये लगा कि एक तरीके से मस्जिद के अंदर घुसने की कोशिश की जा रही है। तो दोनों के अंदर यहाँ पर विवाद हुआ और ये जो मैटर था ये कोर्ट के अंदर में पहुंच गया। कोर्ट के अंदर में ये जो मैटर पहुंचा तो उसमें सबसे बड़ी बात यहाँ पर ये थी, क्या इस तरीके से अलाउ करना चाहिए, क्या ये केस भी लेना चाहिए। पहले तो ये मुद्दा था कि क्या इस तरीके केस को आगे बढ़ाना चाहिए। तो उसी के चलते यहाँ पर अभी बात की जा रही है कि इस केस को एक्सेप्ट कर लिया गया है, ठीक है। तो हिंदू जो साइड है उसको सुना जाएगा अभी, अब ये प्रॉपर केस चलेगा। अब ये प्रॉपर केस अभी यहाँ पर मान लीजिए अभी लोअर कोर्ट में है, फिर ये हायर कोर्ट में जाएगा। अब यहाँ से क्या मुद्दा निकल कर आएगा वो भी आगे आप लोगों को देखने को मिलेगा। अभी हिंदू इसलिए खुश हो रहे हैं क्योंकि यहाँ पर उनका केस जो है वो यहाँ पर एक्सेप्ट कर लिया गया। मुस्लिम इसलिए खुश, इसलिए दुखी हो रहे हैं क्योंकि उनको लग रहा था कि यहाँ पर इसको एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, पर लेकिन अभी एक्सेप्ट कर लिया है, तो इसके चलते सब जो है यहाँ पर सेलिब्रेट कर रहे हैं, ठीक है। अब मुद्दा क्या है यहाँ पर, बेसिकली मुद्दा यहाँ पर यह कि अक्सर हमारी कंट्री में एक पर्टिकुलर कानून के बारे में बात की जाती है, प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट, जो कि 1991 का है। तो प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट 1991 का ये क्या बोलता है, ये काफ़ी एक ऐसी बात बोल देता है जो कि लोगों को मजबूर करती है एक सोचने के लिए कि हमारे देश में ये जो कानून लाया गया, पहले तो ये याद रखिए 1991 में लाया गया। उसमें ये बोला गया कि हमारे देश में आगे चलकर कोई दंगे फसाद ना हो जाए रिलीजन को लेकर। तो उन्नीस सौ सैंतालीस में जब हमारा देश आज़ाद हुआ, यानी कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में, तब से लेके आज तक का जो भी हमारी कंट्री में अगर कहीं मंदिर है तो मंदिर होगा, मस्जिद है तो मस्जिद होगी, गुरु है गुरुद्वारा है तो गुरुद्वारा होगा। कहीं पर भी उसको तोड़कर ये नहीं किया जाएगा कि यहाँ पर मस्जिद थी और मंदिर बना दिया, यहाँ पर मंदिर था मस्जिद बना दी, उसको ऐसी ही यथास्थिति में रखा जाएगा। ये कानून बनाया गया किसके द्वारा, इंपॉर्टेंट नाम है, नाम याद रखिएगा, नरसिम्हा राव के द्वारा, क्योंकि उनको ये लग रहा था कि जो विश्व हिंदू परिषद है यहाँ पर वो कंपेन चला रहे थे उस टाइम पर बाबरी मस्जिद को लेकर अयोध्या के अंदर, Gyanvapi मस्जिद जो कि मैं अभी डिस्कस कर रहा हूँ यह है वाराणसी के अंदर में, और इसी के साथ में एक तरीके से यहाँ पर शाही ईदगाह ये मथुरा के अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो अलग अलग जगह पर ऐसे इंसिडेंट निकल कर आने लगे, तो उनको लगा कि कानून बना देते हैं कि 1947 के बाद में जो भी चीज़ें जिस पोजीशन में थी वो उसी पोजीशन में रहेंगी अगर देश को एकजुट आप लोग रखना चाहते हैं तो। पर लेकिन सबसे बड़ी बात यहाँ पर ये निकल कर आती है, इस कानून का जो अपोज करने वाले लोग हैं और जो बेसिकली यहाँ पर लेकर इसको कोर्ट में भी पहुंचे हैं, उन्होंने पीआईएल दायर की है। उनका ये मानना है कि 1947 क्यों रखा जा रहा है यहाँ पर, यहाँ पर आप लोगों को रखना चाहिए ग्यारह सौ बानवे। ग्यारह सौ बानवे क्यों रखना चाहिए? क्योंकि आप लोगों को याद होगा कि मोहम्मद जो गोरी आया था उसने पृथ्वीराज चौहान को डिफीट किया था और उस टाइम पर यह माना जाता है कि उनके द्वारा बहुत सारे मंदिर जो हैं वो डिस्ट्रॉय किए गए और उनको मॉस्क यानी कि मस्जिद में कन्वर्ट किया गया। तो ये जो डेट आप लोग यहाँ पर रख रहे हैं 1947, इसको हटाओ यहाँ पर और इसको ग्यारह सौ बानवे डेट आप लोगों को यहाँ पर रखनी है, यानी कि ये वाली डेट आप लोगों को फॉलो करनी है। तो इसी को लेकर चीज़ें आगे बढ़नी है। तो कहने का मतलब यहाँ पर यह कि इस कानून को भी फिर से इसको चेक करने की बात की जा रही है कि आप लोग इसको चेक करो, ये कानून जो है वो सही नहीं है। तो ये काफ़ी बड़ा मुद्दा यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अभी ये तो इतना मुद्दा हो गया और ये एक ऐसा इशू है जो कि आगे भी चलने वाला है। अभी इसमें जो भी डिसीजन होगा वो कोर्ट सुनाएगा। अभी इसमें आप लोग जो है इसमें क्या क्या याद रखना है कि चल क्या रहा है वो इशू पता होना चाहिए। और उसके अलावा इंपॉर्टेंट मुद्दा क्या है जो मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, जहां से एग्जाम में डायरेक्ट आप लोगों को क्वेश्चन बन सकता है।
संविधान के अंदर में फंडामेंटल राइट है, आप लोगों को पता है, और इनको हम लोगों ने पार्ट थर्ड में रखा हुआ है। पार्ट थर्ड में आर्टिकल 12 से लेकर आर्टिकल 35 तक फंडामेंटल राइट है। तो इसमें एक पोर्शन है फंडामेंटल राइट के अंदर ही, जो कि आप लोगों को देखने को मिलेगा राइट टू रिलीजन के बारे में, right to freedom of religion. इसमें आर्टिकल 25 से लेकर आर्टिकल 28 तक है और हर एक इंडिविजुअल इंसान यानी कि कोई भी अपना रिलीजन जो है वो फॉलो कर सकता है, उसको कोई नहीं रोकेगा। और यहाँ पर पर ऐसा भी नहीं है कि कोई इंसान जो है अपना रिलीजन तो फॉलो कर रहा है पर दूसरे के रिलीजन को जो है वो इंसल्ट कर रहा है, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। यानी कि अपना रिलीजन फॉलो करो यार, सही है। हर एक रिलीजन जो है वो कोई भी रिलीजन ये नहीं बताता है कि मेरा रिलीजन अच्छा है कि दूसरे का रिलीजन खराब है, वो मानवता के ऊपर टिके हुए हैं। अगर आप लोग ध्यान से देखोगे सारे रिलीजन, हम इंसान जो है ना, हम लोग उनको इंटरप्रिटेशन समझ समझ कर इंटरप्रिटेशन जो करते हैं हम लोग उनको उसका गलत मायना निकाल लेते हैं कई बार। जैसे मैं आप लोगों को हमेशा एक उदाहरण देता हूँ कि कोई भी संविधान अच्छा और बुरा नहीं होता है, इंसान है हम लोग, हम लोग उसको अच्छा और बुरा बनाते हैं, हमारी मनसा उसको अच्छा और बुरा बनाती है। तो अगर बात करें तो यही मुद्दा आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। इसलिए हमारे संविधान के अंदर में मुद्दा ये रखा गया है कि हर एक इंसान अपना रिलीजन फॉलो करे, पर लेकिन ऐसा नहीं कि किसी को ज़बरदस्ती फॉलो करवाना है। मुझे मन कर रहा है मेरा रिलीजन फॉलो करने का तो मैं प्राइवेट में अपना रिलीजन फॉलो कर सकता हूँ। तो इस तरीके से आप लोग इसको बोल सकते हैं। ऐसा नहीं कि सब आप लोगों को बोलो यहाँ पर कि आप लोग सब जो है जो रिलीजन मैं फॉलो कर रहा हूँ आप लोग भी वही रिलीजन फॉलो करने लग जाओ, मेरे वाला रिलीजन बड़ा अच्छा है, ऐसा नहीं होता है। आप लोग अपने रिलीजन को एंजॉय करो, मैं अपने रिलीजन को एंजॉय कर रहा हूँ, तो सबका अपना अपना रिलीजन है, पर लेकिन हाँ मानवता का रिलीजन सबसे ऊपर है। इसलिए हमारी कंट्री में संविधान को सबसे ऊपर रखा गया है। आप लोग पाकिस्तान के अंदर अगर जाओगे तो वहाँ पर इस्लाम को सबसे ऊपर रखा गया है, और आप लोग समझ सकते हैं जहाँ पर इस्लाम को संविधान से ऊपर रख दिया वहाँ संविधान की क्या चलती होगी फिर। तो इसीलिए पाकिस्तान के अंदर जो माइनॉरिटी हुआ करती थी हिंदू कम्युनिटी की, वो आज की डेट में घटकर बहुत ज़्यादा नीचे आ गई है। इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम वहाँ पर फेस करती है हिंदू कम्युनिटी। और हमारी कंट्री में आप लोग देखो जितनी भी माइनॉरिटी कम्युनिटी है उनकी संख्या आप लोगों को बढ़ती हुई नजर आएगी। ये किसकी वजह से है? ये है हमारे संविधान की वजह से कि हम लोग जो है मिलजुल कर रह रहे हैं आज के डेट में। तो ये काफ़ी एक अच्छा उदाहरण बोल सकते हैं आप लोग सोसाइटी में एकता के बारे में जब हम लोग बातें करते हैं, ठीक है। तो रिलीजन के बारे में किसी को कुछ नहीं बोलना है, बाकी जो भी कोर्ट होगा वो डिसीजन देगा। जैसे अभी आप लोगों को पता है अयोध्या वाला मुद्दा था, कोर्ट ने बड़े ही अच्छे से सुलझाया वो मुद्दा, सबने एक्सेप्ट भी कर लिया। इसका भी जो भी मुद्दा होगा वो कोर्ट में जाएगा। इसके ऊपर आप लोगों को बेसिकली ऐसा नहीं कि उल्टे सीधे कमेंट करना स्टार्ट कर दो एक दूसरे के लिए, वो गलत बात है। आप लोग आगे चलकर सिविल सर्वेंट बनने वाले हैं, आप लोगों के सामने बहुत सारे इशू आएंगे, बहुत सारे त्यौहार सेलिब्रेट किए जाते हैं हमारी सोसाइटी में, तो आप लोगों को तो देखना है कि उनको कैसे टैकल करना है, मैनेज कैसे करना है। तो आप लोगों के लिए तो ये एक सीख है यहाँ पर। अभी आप लोग एक तरीके से ट्रेनिंग में चल रहे हो, आगे चलकर आप लोग ये सारी चीज़ें इंप्लीमेंट करनी है ग्राउंड लेवल पर। ये बात आप लोग हमेशा ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो इस चीज़ को हमेशा एक तरीके से बांध लेना, उन्हें कहते हैं एक तरीके से गांठ बांध लेना कि न्यूट्रल रहने की कोशिश आप लोगों को करनी है जब आप लोग एक सिविल सर्वेंट रहते हैं, ठीक है। गाना सुना आप लोगों ने, यार मेरा कलाकार देसी सुपरस्टार, कुछ ऐसे ही आप लोगों को इस आर्टिकल में देखने को मिलेगा। एक से एक कलाकार भरे पड़े हैं। अच्छा मूवी तो आप लोगों ने देखी होगी ना, पुष्पा, आप उन साला झुकेगा नहीं, ठीक है। <laughs> तो वो वाली मूवी में आप लोगों ने बड़ा ही एक ट्रिक देखी होगी जिसमें यहाँ पर अगर कुछ व्यापार करना है तो उसके क्या क्या लूप होल ढूंढे जा सकते हैं। यानी बचपन में चीटिंग करनी होती थी कि यहाँ किस तरीके से कहाँ कहाँ पर एक तरीके से नकल छुपा कर ले जाने, तो कंडीशन आप लोगों ने देखी होगी। अच्छा, आप लोग अगर कोई आप लोगों से पूछे कि कोई सामान है उसको एक जगह से दूसरी जगह पर ले जाना है और वो किसी को दिखाई भी ना दे, तो उसको बचाने के लिए क्या क्या तरकीब आप लोग लगा सकते हो। तो आप लोगों को जो तरकीब यहाँ पे बता बताने जा रहा हूँ मैं, अब वो आप लोगों ने सोचे भी नहीं होगी कहीं कि अभी रिसेंटली यहाँ पर क्या किया गया है, बहत्तर ऐसे पैकेट जो कि छिपे हुए थे यहाँ पर दुबई से यहाँ पर लेकर आए गए, जो यहाँ पर नारकोटिक्स डिपार्टमेंट के द्वारा यहाँ पर इस तरीके से इनको पकड़, मतलब गुजरात के अंदर में जो directorate of revenue and intelligence है उसके द्वारा यहाँ पर देखा गया। तो अभी ये जो पैकेट थे ये कहाँ पर रखे गए थे, जो गियर बक्सा होता है ना उसके अंदर इनको फिट किया गया था। समझ रहे हैं आप लोग यहाँ पर, जैसे पुष्पा मूवी आप लोगों ने देखी तो उसमें वो क्या करते हैं, दूध का जो कंटेनर होता है उसको कट करता है, नीचे जो है उसमें लकड़ियाँ भरता है, ऊपर उसमें दूध डालता है। तो ये सिचुएशन है यहाँ पर। तो इसी के नाम पर इसका ऑपरेशन भी गियर बॉक्स रख दिया गया। जब ऐसे ऐसे कलाकार हैं, ऐसी ऐसी हरकतें कर रहे हैं, तो पुलिस ने भी सोचा कि नाम भी इसका यही रख देते हैं यार। तो गियर बॉक्स ऑपरेशन अगर पूछे तो यहाँ पर क्या किया गया जो बेसिकली गवर्नमेंट के द्वारा, तो गियर बॉक्स ऑपरेशन इसलिए नाम दिया गया क्योंकि जो हीरोइन यहाँ पर ही छुपाई जा रही थी इनके द्वारा, उसको पकड़ा गया है, उसके सब्सटेंस जो देखने को मिले उसके नाम पर इसका नाम दिया गया, ठीक है। तो सबसे पहला तो इंपॉर्टेंट जो मुद्दा है आप लोग ये याद रखिएगा। बाकी अगर बात करें जो ड्रग के एडिक्शन के जो केसेस आप लोगों को देखने को मिलते हैं और इससे रिलेटेड लोग सुसाइड करते हैं हमारे देश के अंदर में, तो सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे जो जो राज्य हैं वहाँ पर सबसे ज़्यादा आप लोगों को केसेस इसके देखने को मिलेंगे। यानी कि पढ़ा लिखा इंसान जो है वो सबसे ज़्यादा बदतमीजी काटता हुआ यहाँ पर नजर आता है। केरला के अंदर में जो लिटरेसी रेशियो है वो काफ़ी ज़्यादा हाई देखने को मिलेगा। महाराष्ट्र, तमिलनाडु, त्रिपुरा, मिजोरम, मध्य प्रदेश, पूरे इंडिया के अंदर में आप लोगों को लगभग तीन है। पर मिलियन की बात की जा रही है, दस लाख में तीन है पूरे इंडिया के अंदर में बात करें, और यहाँ पर केरला के अंदर में फोर्टीन है, तो इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो ये डेटा है। किसी स्काल कुछ किसी स्केल पर एब्यूज़ किया जाता है तो यहाँ पर अल्कोहल, कैनबीज, भांग या फिर जो भी ये सारी जो चीज़ें हैं, इनके नाम भी नहीं मतलब पता है क्या क्या चीज़ें इस्तेमाल की जाती हैं। तो ये काफ़ी लार्ज स्केल पर ये शरीर को नुकसान पहुँचाने वाली चीज़ें होती हैं। इसके बारे में अगर पढ़ने के लिए कुछ पूछने के लिए कोई क्वेश्चन पूछे तो आप लोग कुछ बातें जरूर याद रखनी है यहाँ पर। एक तो यहाँ पर गोल्डन क्रिसेंट आप लोगों से पूछा जाता है, इसमें तीन कंट्री आती है, number one Iran, number two Afghanistan और नंबर थ्री पाकिस्तान आप लोगों को देखने को मिलेगा, जहां से काफ़ी लार्ज स्केल पर यहाँ पर ये नशीले पदार्थ लाए जाते हैं। एक साइड में गोल्डन ट्रायंगल है यहाँ पर, पर याद रखिएगा ट्रायंगल नाम है, पर इसमें चार कंट्री आप लोगों को देखने को मिलेगी, म्यांमार, लाओस, थाईलैंड और वियतनाम। जब भी हमारे देश की फ्लाइट या फिर कोई भी इंसान अपने देश से इन देश में आता जाता है तो उनकी स्पेशल फोकस के साथ में चेकिंग की जाती है, ताकि कल को कोई हरकतें न देखने को मिले और यहाँ पर कोई इंसान जो है इनका शिकार होता हुआ न पाया जाए तो उसको रोका जा सके।
क्योंकि जब इंसान इस हद तक गिर सकता है कि एक गियर बक्से के अंदर में यहाँ पर इस तरीके से वो चीज़ों को छुपा कर ले जा सकता है, तो सोचो इंसान जो है कितने हद तक यहाँ पर दिक्कत क्रिएट कर सकता है अगर उसको लोगों को एडिक्शन में डाला जाए। इसी के नाम पर वर्ल्ड ड्रग रिपोर्ट लाई जाती है, जिसमें इंडिया जो था वो वर्ल्ड में सिंगल लार्जेस्ट ऑपरेटेड मार्केट था, जिसमें यहाँ पर इसको यूज़ करने वाले लोग पाए जाते हैं। इससे आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी खतरनाक चीज़ यहाँ से ये निकाल कर लाई जा रही है। एनसीआरबी जो कि national crime of record bureau के बारे में मैंने आप लोगों से बातें की हैं कई बार, ये जो पर्टिकुलर ये डेटा बताती है कि हमारी कंट्री में अगर एनडीपीएस जो एक्ट है उसके तहत अगर आप लोग बात करेंगे लगभग साठ हज़ार के करीब केस जो हैं वो यहाँ पर इन मुद्दों के हमारी कंट्री में देखने को मिले। सोशल जस्टिस एम्पावरमेंट और एम्स की जो अगर रिपोर्ट के हिसाब से बात करें तो कैनबीज के जो यूज़र है हमारे देश में वो लगभग तीन करोड़ देखने को मिलेंगे। देश की पॉपुलेशन 140 करोड़ प्लस है, तीन करोड़ यहाँ पर कैनबीज और यहाँ पर इसी के साथ में ओपिएट जो यूज़ करते हुए लोग पाए जाएंगे आप, और इन्हीं के ऊपर जो डिपेंडेंट है वो आप लोगों को काफ़ी सारे लोग देखने को मिलेंगे। आप लोग खुद सोचो, एक इंसान है वो यहाँ पर भांग पी रहा है, चरस पी रहा है और घर में चार लोग जो हैं उसके ऊपर डिपेंडेंट है कि ये कमा कर लाएगा तो हमारा पेट भरेगा। तो सोचो उस घर की खस्ता हालत होनी है कि नहीं होनी है। तो ये ज़रूरी है कि अगर कल को चलकर ये इंसान जो है दारू पीकर मर भी गया तो सबसे प्रॉब्लम किसको देखने को मिलेगी, जो इसके ऊपर डिपेंडेंट होते हैं। तो इनको सबको रोकने के लिए गवर्नमेंट के कई सारे इनिशिएटिव है, जैसे एक तो यहाँ पर सीज करनी है इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट सिस्टम के through, national drug abuse survey कराया जाता है, एनडीपीडीएस जो एनडीपीएस एक्ट होता है यहाँ पर 1985 का, ये यहाँ पर काफ़ी बड़ा रोल प्ले करता है जब यहाँ पर इस तरीके की चीज़ों को रोकना होता है। क्योंकि मुद्दा क्या है, अभी यहाँ पर ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में भी था जब यहाँ पर शाहरुख खान का बेटा पकड़ा गया था, ठीक है, तो उस टाइम आप लोगों ने सुना। तो याद रखिएगा इसको narcotic drug and psychotropic substance act बोलते हैं, जो कि उन्नीस सौ पचासी में यहाँ पर लेकर आया गया था। ये बोलता है कि अगर कोई इंसान कोई ऐसे नशीले पदार्थ का सेवन करता है तो वो रियलिटी में कोई इंसान जो है वो एक नॉर्मल इंसान नहीं है, वो एक तरीके से पेशेंट है, यानी कि वो एक तरीके से मरीज बन चुका है। अब उसको इलाज की जरूरत है, ना कि उसको जेल में डालने की जरूरत है। तो ये बातें यहाँ पर बोली जाती हैं इस पर्टिकुलर एक्ट के थ्रू। और मैंने आप लोगों को बताया कि आर्टिकल 47 जो है वो इसी पर्टिकुलर पर्पज के लिए इस्तेमाल किया था कि कैसे यहाँ पर इस सिचुएशन को नॉर्मल करना है, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें देखने को मिलती है। ये कानून यहाँ पर इसीलिए बोलता है कि आप लोग चीज़ों को सोल्यूशन निकालो, समाधान निकालो, ना कि लोगों को ले जाकर जेल में भरो, क्योंकि वो इसका शिकार हो चुके हैं, वो चाहकर भी इसको नहीं छोड़ पा रहे हैं, दिक्कतें देखने को मिल रही हैं। ये एक्ट यहाँ पर बोलता है, ठीक है। इंटरनेशनल कई सारे ट्रीटीज में, जैसे यूनाइटेड नेशन अगर बात करें कन्वेंशन ऑन नारकोटिक जो ड्रग्स हैं, ठीक है, इसी के साथ में साइकोट्रोपिक सब्सटेंस है 1971 का, इसी के साथ में इलिसिट ट्रैफिकिंग इन जो जो ट्रैफिकिंग होती है narcotic drugs and psychotropic substance, तो उन्नीस सौ इकसठ, इकहत्तर, नाइनटीन नाइनटी एट और यहाँ पर 2000 यूएन कन्वेंशन अगेंस्ट जो ट्रांसनेशनल ऑर्गेनाइज क्राइम, तो आप लोगों से इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग ऑर्डर में बढ़ाने के लिए भी आ सकते हैं, इसलिए इसके बारे में थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन आप लोगों को रखनी है, क्योंकि कई बार ऐसे क्वेश्चन जो है वो आप लोगों से एग्जाम में पूछे जाते हैं।
ड्रग एब्यूज के बारे में इंडिया के बारे में बात करें, कैनाबीज, ओपियोइड और इसी के साथ में यहाँ पर जो यहाँ पर सेडेटिव्स, ये कई तरीके से इस्तेमाल किए जाते हैं अलग अलग रीजन में, जैसे यहाँ पर आप लोग डेटा भी देख सकते हैं। तो काम करना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है। स्टेट वाइज अगर आप लोगों को देखना है कि हमारे देश में गांजा कहाँ कहाँ फूका जाता है, तो ये आप लोगों के सामने वो भी डेटा है यहाँ पर, ठीक है। तो मतलब कि कम से कम एटलीस्ट अपने राज्य के बारे में आप लोग याद रखिएगा। कल को पता चला कि वहाँ कुछ चोरी चल रहा है, आप लोगों को उसका आइडिया भी नहीं है, तो फिर बेइज्जती हो जानी है, ठीक है। तो इसलिए कहता हूँ कि न्यूज़ जो है वो एग्जाम के लिए नहीं ओनली आप लोगों की पर्सनैलिटी भी डेवलप करने का काम करती है, तो इसलिए थोड़ा सा उसको ध्यान से आप लोगों को एंजॉय करना है, ओके। इंपॉर्टेंस क्या है इस टॉपिक की, 2018 में UPSC के द्वारा मेंस का क्वेश्चन भी यहाँ पर पूछ लिया गया। बोला गया कि हमारे देश के आसपास में आप लोगों को दो बड़े बड़े बिगेस्ट ऐसे लोग देखने को मिलेंगे जो कि यहाँ पर इन चीज़ों का व्यापार करते हैं। अभी मैंने आप लोगों को दिखाया यहाँ पर ये इधर हो गया और यहाँ पर एक वेस्ट में हो गया, एक ईस्ट में हो गया, तो इसलिए यहाँ पर ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो बड़े बड़े हैं यहाँ पर, तो लिंक बताने की बात की जा रही है जो ड्रग ट्रैफिकिंग है और अदर जो इस तरीके की एक्टिविटी आप लोगों को देखने को मिलती है, तो उनके बीच में क्या लिंक है, जैसे मनी लॉन्ड्रिंग हो गया, ह्यूमन ट्रैफिकिंग हो गया। तो आप लोगों ने देखा होगा कई बार यहाँ पर ये काफ़ी बड़ा रोल प्ले करते हैं और इसके लिए क्या क्या मेजर्स लिए जा सकते हैं इन चीज़ों को रोकने के लिए, ये बात की गई है। तो लंबा क्वेश्चन है, तीन पार्ट में डिवाइड कर कर यहाँ पर पूछा। जब भी किसी क्वेश्चन का आंसर लिखते हो तो एक तो आप लोगों को पॉइंट टू पॉइंट लिखना है, वहाँ पर राम कथा नहीं सुनानी है कि हाँ आप लोग कुछ भी लिखे जा रहे हैं। तो कोशिश ये करनी है कि पॉइंट टू पॉइंट लिखो, और पॉइंट टू पॉइंट कब लिख पाओगे, जब आप लोग प्रॉपर वे में उसके नोट्स बना के रखोगे और उसका रिविजन करोगे। और नोट्स जो एक बच्चा पूछ रहा है सर नोट्स कैसे बनाएं, क्या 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 उसमें दो क्वेश्चन पूछे गए मेरे से जो कि कई सारे बच्चों ने जो रेगुलर पूछा है, सर ये जो पीपीटी है इसको बनाने में कितना टाइम लगता है। <laughs> यार ये पीपीटी बनाने में अगर आप लोगों को टाइम जानना है तो कोई भी एक टॉपिक उठाओ, उसको तैयार करो और उसके कम से कम एक या दो क्वेश्चन आप लोग फ्रेम करो, तो इससे आप लोगों को आइडिया लग जाएगा कि पूरी पीपीटी बनाने में कितना टाइम लगता होगा। वो उससे फील भी होगा आप लोगों को कि एग्जैक्टली जो है मतलब कितना टाइम लग रहा है। इसलिए मैं कहता हूँ कि ये जो प्रोडक्ट आप लोगों के लिए बनाया जा रहा है इसको आप लोग एज ए एक तरीके से नोट्स की तरीके से आप लोग इसको ले सकते हैं। इसकी पीपीटी सारी की सारी जो है मैं टेलीग्राम पर आप लोगों को प्रोवाइड करा देता हूँ, फ्री ऑफ कॉस्ट, बिना मेहनत के आप लोग इसको टेलीग्राम से एंजॉय कर सकते हैं। इसके लिए आप लोगों को कोई पैसा भी नहीं पे करना है, बस एक काम करना है कि आप लोगों को रिविजन कर लेना है इसका दो तीन बार। एग्जामिनेशन हॉल में जाकर बैठोगे तो मैं गारंटी देता हूँ अनकंफर्टेबल फील नहीं करोगे, मैक्सिमम क्वेश्चन के आंसर आप लोग कर पाओगे। तीन टेलीग्राम है, एक में नोट्स मिलते हैं, एक में आंसर राइटिंग और एक में आप लोग यहाँ पर पीडीएफ वगैरह। तो ये देख लेना, इसको अच्छे से ज्वाइन कर लेना, ठीक है। कुछ पीडीएफ आप लोगों की बची हुई हैं उनको मैं प्रोवाइड करा दूंगा। जैसे मैंने बोला था कई सारे बिजी शेड्यूल चलते हैं, कई बार इधर उधर जाना पड़ जाता है, तो इसकी वजह से दिक्कतें देखने को मिलती है। तो टेंशन मत लेना, वो मेरी रेस्पॉन्सिबिलिटी है, आप लोग बस पढ़ाई करते रहो, ठीक है। एक क्वेश्चन है जो कि आप लोगों के लिए प्रिपेयर किया गया है यहाँ पर, एक ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन भी। गोल्डन ट्रायंगल जो है उसके अंदर तीन कंट्री आप लोगों को देखने को मिलेगी। Iran one of the country है जो आप लोगों को गोल्डन क्रिसेंट के अंदर देखने को मिलेगी। सही आंसर क्या है यहाँ पर? ए में बोला गया ओनली वन, बी में बोला गया ओनली टू, सी में बोला गया बोथ और डी में बोला गया none of the above. A B C F D सही आंसर क्या है?
अभी मैंने बोला ट्रायंगल है, एग्जामिनर सीधा सीधा बोलेगा कि चलो फंसा ले इसको ट्रायंगल बोलकर, पर लेकिन इसके अंदर चार कंट्री हैं, ठीक है। क्रिसेंट जो है गोल्डन क्रिसेंट के अंदर ईरान है, जी हाँ बिल्कुल है, तो आंसर भी हो गया। ढंग से आप लोग इसको देख सकते हैं। कल को क्वेश्चन अगर आप लोगों से कोई पूछ ले तो आप लोगों को कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए इसके लिए, क्योंकि अगर कन्फ्यूजन हो गया तो फिर उस चीज़ का कोई मतलब बनता नहीं है। तो आंसर राइटिंग का भी क्वेश्चन हो गया और वैसे भी आप लोगों को नॉर्मल जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन भी हो गया। अब यहाँ से अगर कोई आप लोगों से पूछ ले कि ऑपरेशन गियर बॉक्स क्या है उसके बारे में आप लोग बताएंगे, हमारी कंट्री का डेटा क्या है वो भी आप लोगों को बता दिया, इसके चलते गवर्नमेंट क्या क्या सोल्यूशन निकालने की बात की जा रही है वो भी मैंने आप लोगों को यहाँ पर बता दिया। तो एक अच्छा सा आंसर आप लोग यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है। और उस कॉन्स्टिट्यूशन एंगल भी लगा देना, जैसे आर्टिकल 47 के बारे में मैंने आप लोगों से बात की थी, ताकि सिचुएशन को और अच्छे से कंट्रोल किया जा सके। तो जब इस तरीके का आंसर आप लोग लिखोगे तो भला एग्जामिनर मार्क्स नहीं देगा क्या यार? मार्क्स लेना आप लोग जानते ही नहीं है, आप लोग अगर प्रैक्टिस नहीं करोगे तो मार्क्स कैसे आएंगे। तो फिर से मैं बोल दूँ, अच्छे से आप लोग प्रैक्टिस करो और जो भी आप लोग स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं वो क्वेश्चन को लगभग डेढ़ सौ शब्द में लिख लिया करो, जो UPSC की तैयारी कर रहे हैं वो लगभग ढाई सौ शब्द में लिख लिया करो, ठीक है। और इसी के साथ में जो भी मेंस देने वाले हैं उनको ऑल the best, अच्छे से मेंस दे के रहना यार, अच्छे से प्रैक्टिस करो, क्योंकि अभी कुछ एक दो दिन बचे हुए हैं, उसमें थोड़ा सा अपने दिमाग को शांत रखने की कोशिश करना, क्योंकि बहुत बड़ा एक युद्ध चलता है जिसकी वजह से यहाँ पर पूरे लंबे समय तक उंगलियाँ दुख जाती है भाई साहब, ज़बरदस्त वाली, ठीक है। कभी एक्सपीरियंस लेना इस चीज़ का, रूम पर बैठकर तीन घंटे लगातार देखना और फिर उसके बाद में फिर से आप लोगों को तीन घंटे लिखने हैं, समझ रहे हैं आप लोग यहाँ पर <laughs> दो से वो नौ से बारह और दो से पाँच, कहानी ख़राब हो जाती है भाई साहब हाथों की, और दिमाग चलना हो जाता है बंद, हैंग हो जाता है। पर लेकिन कैसे रोक सकते हो आप लोग इस चीज़ को हैंग होने से, वो है प्रैक्टिस। इसलिए कहता हूँ प्रैक्टिस पर ज़्यादा से ज़्यादा फोकस दो आप लोग, ठीक है, तो वो ज़रूरी भी है। ये एक मेंस आंसर राइटिंग के लिए कोटेशन भी आप लोग बोल सकते हैं। यहाँ पर बोला गया पेशेंस is एक, देखिए आप लोगों ना किसी भी चीज़ को अगर पढ़ा करो ना उसको अपने साथ कोरिलेट करके देखा करो तो उसका मीनिंग आप लोगों को और अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। तभी आप लोग चीज़ों को ढंग से समझ पाओगे और और अच्छे से उसको अंडरस्टैंड कर पाओगे, ठीक है। बोला गया patience is better but its fruit is sweet, ठीक है। तो यानी कहने का मतलब यहाँ पर क्या हो गया, सब्र जो है वो थोड़ा खट्टा होता है या फिर कड़वा आप लोग बोल सकते हैं, खट्टा तो नहीं बोला जाएगा, कड़वा बोले बिटर मतलब, ठीक है। कड़वा और खट्टा कई सार कई बार ना <laughs> मैं कंफ्यूजन होता हूँ इसमें। तो यहाँ पर सब्र जो है वो थोड़ा सा कड़वा होता है पर लेकिन उसका फ्रूट जो है वो मीठा होता है, इसलिए बोला जाता है कि सब्र का फल मीठा होता है। तो एक बच्चा कह रहा है कल भी सर ये यहाँ पर तो अरिस्टोटल लिखा हुआ है और यहाँ पर अरस्तु लिखा हुआ है। ये जैसे आप लोग ऐसे समझ सकते हैं जैसे हम लोग क्या लिखते हैं, इंडिया लिखते हैं इंग्लिश में और हिंदी में लिखते हैं भारत, ठीक है। तो ऐसे ही है यहाँ पर ये, तो टेंशन मतलब एक ही इंसान के नाम है। बोला कि सर ऐसे कैसे हो गया, हिंदी अलग नहीं लिख रखी है इंग्लिश अलग नहीं, तो ये एक ही इंसान के नाम है, ठीक है। तो ये कोटेशन है, डेली आप लोगों को ये रेगुलर कोटेशन मिलती है, तो इनको आप लोग अच्छे से फॉलो कर सकते हो, ठीक है। फीडबैक जरूर दिया करो, कल आप लोगों ने काफ़ी शानदार तरीके से फीडबैक दिया, बहुत सारे बच्चों ने पार्टिसिपेट किया फीडबैक में, तो इसी तरीके से पार्टिसिपेट करना है। कोशिश करो कि टेन के प्लस जो है फीडबैक आप लोगों को दिए, देना है और जो क्वेश्चन पूछता हूँ उनके आंसर आप लोगों को जरूर देने हैं, ठीक है, जिससे कि आप लोग जो है SLV कमांडो बन सकते हैं। और SLV कमांडो बनना तो अपनी जगह है, आप लोग किसी चीज़ को लिख लोगे ना एक बार, लंबे समय तक वो याद रहने वाली है, तो लिख कर चीज़ों को याद कर सकते हो। कमेंट बॉक्स में जब लिखते हो बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को रिकॉल भी होती है उस टाइम पर, ठीक है। तो इसीलिए लिखना प्रोसीजर आप लोगों को देखने को मिलता है। UPSC का भी पेपर आप लोगों को पता है कब से, सिक्सटीन सितंबर से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। तो पाँच दिन पूरा पेपर आप लोगों को देखने को मिलता है, लगातार लिखना ही लिखना पड़ता है। तो लिखने से बचने का अगर तरीका आप लोग ढूंढ रहे हो तो गलत ट्रेन में यात्रा आप लोग कर रहे हो। ये तो आप लोगों की ज़िंदगी का पार्ट होगा। अगर आप लोग रियलिटी में लिखने से बचोगे तो कभी इसको आप लोग ज़िंदगी का पार्ट नहीं बना पाओगे और आगे नहीं बढ़ पाओगे। तो इसलिए कहता हूँ जो भी क्वेश्चन डेली देता हूँ उनके आंसर जरूर लिखो, और जो बच्चे पार्टिसिपेट कर रहे हैं उनका आंसर आप लोग चेक कर सकते हैं। एक बच्चा मेल लिख रहा है, कह रहा है कि सर इतने सारे क्वेश्चन की बौछार कैसे कर दी है। <laughs> तो यहाँ पर कल कुछ चीज़ें शेयर की आप लोगों के लिए टेलीग्राम पर। एक तो यहाँ पर टॉपिक शेयर किए मैंने जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है रिसेंटली अभी। तो UPSC जीएस पेपर थ्री में कौन कौन से इंपॉर्टेंट इशूज़ हो सकते हैं, और इसी के साथ में आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा जो जीएस पेपर वन के अंदर में कई सारे ऐसे टॉपिक आप लोगों के सामने हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, रिसेंटली बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहे। तो इनके ऊपर क्वेश्चन पूछने के चांसेस आप लोग के बढ़ सकते हैं एग्जाम में। तो हल्का सा जो भी मेंस का पेपर देने जा रहे हैं वो इसके ऊपर थोड़ा सा नज़र जरूर डाल लेना, ठीक है। और बाकी इसी के साथ में SLV पीडिया पर कल जो है बहुत सारे क्वेश्चन डाले गए, आप लोग यहाँ पर देखते हैं हिंदी और इंग्लिश में टॉपिक तो मिलती हैं, कल क्वेश्चन बहुत सारे डाले गए यहाँ पर, ठीक है। तो उनमें आप लोग आंसर पार्टिसिपेट जरूर करा करो, ये आप लोगों के लिए क्वेश्चन रहते हैं, ठीक है। आंसर देना है आप लोगों को यहाँ पर पार्टिसिपेट करके, ठीक है, अच्छे से। और बाकी डेली बहुत सारी चीज़ें शेयर की जाती हैं, वो आप लोग अच्छे से एंजॉय कर सकते हो। आंसर राइटिंग ग्रुप में जाना, आंसर आप लोगों को लिखना है वहाँ पर अच्छे से, वहाँ पर सारी चीज़ें आप लोग देखते हो। एक दूसरे का आंसर रिव्यू भी आप लोग करना है। बहुत सारे बच्चे पार्टिसिपेट कर रहे हैं रेगुलर, देखो कितने सारे बच्चे। तो आप लोग इनका एक दूसरे का आंसर आप लोग रिव्यू कर सकते हो। एटलीस्ट कोशिश करो दो या तीन आंसर रिव्यू कर लो, आप लोगों को आठ या दस मिनट लगी फटाफट पढ़ने में। इससे क्या होगा, बहुत सारे नए पॉइंट आप लोगों को जानने को मिलेंगे, तो आगे उनको अपने आंसर में भी आप लोग इंक्लूड कर सकते हो। और इसी के साथ में सामने वाले की आप लोग गलती बता सकते हो। पर फिर से मैं ये बोलूँगा, डीमोटिवेट नहीं करना है, उसको बोलो कि ये चीज़ें इंप्रूव करो, बाकी बहुत अच्छा लिख रहे हो। तो एक दूसरे का साथ बनना है आप लोगों को, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा। एक काफ़ी बड़ा मुद्दा कल देखने को मिलेगा। नॉर्मली इंडिया जो है इस मुद्दे को जो है काफ़ी एक तरीके से अच्छे से लेकर चलता है, ताकि हमारी कंट्री के जो भी कम्युनिटी के लोग हैं जो श्रीलंका में रहते हैं उनको ध्यान रखा जा सके थोड़ा सा, ठीक है। <laughs> क्योंकि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो सुधरने का नाम नहीं लेते। श्रीलंका जो है बेसिकली जो श्रीलंकन गवर्नमेंट है वो तमिलियन कम्युनिटी जो श्रीलंका के अंदर देखने को मिलती है उनको प्रॉपर सपोर्ट प्रोवाइड कराने की कोशिश ही नहीं करती है। आप लोग बोलोगे तमिलियन कम्युनिटी श्रीलंका में कहाँ से आ गई? यार अंग्रेज है ना, उन्होंने इतनी ज़्यादा बेगारी फैला रखी है जिसकी कुछ हद नहीं है, और वो आज की डेट में हम लोग उनको समेटते समेटते रह जाते हैं। एक तो इंडिया और पाकिस्तान के बॉर्डर पर बेगारी आप लोगों को देखने को मिलेगी, इधर बांग्लादेश जो है वो तो खैर पाकिस्तान के साथ में ही कनेक्ट हो गया, इसी के साथ में मैकमोहन लाइन के पास में जाओगे चाइना के साथ में बेगारी आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो बहुत जगह बेगारी फैला रखी है, तो इसलिए ज़रूरी है उनको समेटना, वरना दिक्कतें चलती रहती है। तो अंग्रेज क्या करते थे, यहाँ पर खेती कराने के लिए बहुत सारे इंडियन जो तमिलनाडु के अंदर रहते थे उनको श्रीलंका के अंदर ले जाते थे। और आप लोगों को मैंने बताया था कि हमारा देश आज़ाद हुआ था 1947 में, श्रीलंका आज़ाद हुआ था 1948 में। आप लोग ये बताना है कि चाइना कब आज़ाद हुआ था, ठीक है। देखता हूँ पता है कि आप लोगों को। तो यहाँ पर जब लेकर जाते थे तो लोग काफ़ी लंबे समय से अगर कोई 10 20 30 साल तक कहीं रह रहा है तो फिर वहीं रहने लगेगा, वहीं कहीं बन जाएगा, वहीं पे काम करना स्टार्ट कर देगा। ऐसे ही यहाँ पर हुआ करता था। तो कंडीशन क्या हो गई, फिर देश आज़ाद हो गया। आज़ाद होने के बाद में यहाँ पर गवर्नमेंट आ गई। तो यहाँ पर जो भी तमिलियन कम्युनिटी के लोग थे वो वहाँ पर पढ़ने लिखने में अच्छे थे, तो इसका मतलब बहुत सारे अच्छे ऑफिस में भी वो वहाँ पर बैठ गए जाके, एक तरीके से बोल सकते हैं ऑफिशियल जो लेवल पर बहुत सारे तमिलियन कम्युनिटी के लोग वहाँ पर दिखने लगे अच्छी अच्छी पोजीशन पर, जिसके चलते जो सिन्हाला कम्युनिटी है उनको बुरा लगने लगा कि यार ये सब जगह अच्छी अच्छी जगह पर बैठे हुए हैं। तो जैसे ही देश आज़ाद होता तो ये इशू चलना स्टार्ट हो जाता है, तो वहाँ पर एक पूरा गृह युद्ध चलता है। तो यहाँ पर फिर उसके बाद में थोड़ी शांति आती है और एक अमेंडमेंट किया जाता है जिसको तेरहवां अमेंडमेंट बोलते हैं कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में। इसमें यह किया गया कि जो भी तमिलियन कम्युनिटी के लोग हैं उनको आप लोगों को अधिकार प्रोवाइड कराने हैं, वहाँ पर प्रॉपर इलेक्शन कंडक्ट कराने हैं, उनकी जो रिजर्वेशन उनको मिलना चाहिए, जो उनको प्रॉपर लैंग्वेज के बेस पर जो भी उनकी चीज़ें चल रही हैं। पर लेकिन यहाँ पर इसको बोल तो दिया कि अमेंडमेंट कर दिया, पर लेकिन आज तक इसको इंप्लीमेंट नहीं किया है। इसीलिए हमारा देश जो है बार बार इस मुद्दे को यूएन में उठाता है कि लैक ऑफ मेजरेबल जो एक तरीके से ना जो प्रोग्रेस होनी चाहिए वहाँ पर, तो उसमें कमी देखने को मिलेगी। तो श्रीलंका की जो गवर्नमेंट है वो ऐसी हरकतें कर रही है यहाँ पर। हालांकि पता है श्रीलंका जो खुद घुटनों पर आ रखा है, अभी यहाँ पर डेट क्राइसिस में फंसा हुआ था, तो उसके चलते कंडीशन देखने को मिल रही है। श्रीलंका खुद जो है दाने दाने का मोहताज हो रखा है, पर लेकिन वो अलग बात है, पर यहाँ पर दाने दाने का मोहताज हो रखा है, तो जो भी प्रोविजन वो कर रहे हैं अभी अभी नॉर्मल लोगों के लिए कर रहे हैं, तमिलियन कम्युनिटी के लोगों के लिए अभी वो प्रोविजन नहीं कर रहे हैं। तो अभी इक्यावनवा सेशन जब यूएन जनरल असेंबली से रिलेटेड जब यूएन ह्यूमन राइट्स जो काउंसिल है उसका देखने को मिला जनीवा यानी कि स्विट्जरलैंड के अंदर में, तो वहाँ पर हमारे द्वारा ये मुद्दा उठाया गया, ठीक है। तो ये मुद्दा क्या है, अभी और भी आगे चले गए यहाँ पर, ये ऐसे मुद्दे होते हैं जो रेगुलर चलते रहते हैं। तो मैं आप लोगों को हमेशा बोलता हूँ कोई ऐसा टॉपिक है ना जो रेगुलर चल रहा है, उसको आप लोग क्या करना है, बैठ के एक बार तसल्ली में कवर कर लेना है, जब भी दिक्कत है उसकी दूर कर लेनी है और फिर अपनी चीज़ों को कवर करना है अच्छे से, ठीक है। यानी कि अपने टॉपिक को कवर करने की कोशिश करो ताकि कोई दिक्कत देखने को न मिले। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि आप लोग यहाँ पर याद रख सकते हैं। कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, कंफ्यूजन होगा तो उसको दूर कर कर ही आप लोग को आगे बढ़ना है, ठीक है। और जिस किसी को ये लगता है यार आज की डेट में कई सारे बच्चे ये बोलते हैं कि सर टाइम नहीं मिल पाता है, कई सारे ऐसे कमेंट देखने को मिलते हैं। अगर आप लोगों को टाइम नहीं मिल पाता तो यहाँ पर देखो sir I am currently in Indian Navy, ये जो बंदा है इंडियन नेवी के अंदर में है और फिर भी यहाँ पर रेगुलरली ये वीडियो देखने का टाइम निकाल लेता है अपने लिए, ठीक है। तो आप लोग सोचो जो रेगुलरली पढ़ाई के लिए ही डेडिकेटेड हैं, घर वालों ने पढ़ाई के लिए छोड़ रखा है और वो उसके लिए टाइम नहीं निकाल पा रहे हैं, तो मेरे भाई टाइम कहाँ जा रहा है तो बता दो, और किस चीज़ में टाइम जा रहा है। अगर फिर गलत चीज़ में टाइम जा रहा है तो फिर गलत बात है। <laughs> अभी मुझे हंसी आ रही है बोलते हुए भी ये बात। एक बच्चा जो है इंस्टाग्राम पे मुझे पूछ रहा है, मैं नाम नहीं बता <laughs> नाम नहीं बताऊंगा, पर लेकिन ये उसकी प्रॉब्लम नहीं है। रियलिटी में देखो तो ये मैक्सिमम लोगों की प्रॉब्लम है। जब आप लोग जाते हैं एक तरीके से वॉशरूम के अंदर में तो मोबाइल लेकर जाते हैं, ठीक है। तो उसने बोला कि सर वॉशरूम के अंदर मोबाइल लेकर जाता हूँ और जो काम पाँच से दस मिनट का होता है वो तो जो होना होता है हो जाता है, मैं वहाँ से निकल कर दो घंटे में आता हूँ। मतलब वॉशरूम के अंदर ही बैठा रहता हूँ, वहाँ पर बैठकर कभी यूट्यूब खोल लिया तो शॉर्ट्स चले जा रही हैं, ठीक है, कभी यहाँ पर आप लोगों की रील्स चले जा रही हैं, तो वो कंडीशन वहाँ पर देखने को मिलती है। और ये मैं रियलिटी में बता रहा हूँ, आप लोग हंस रहे होंगे जो बातें मैं बोल रहा हूँ कि यार ये तो हम भी करते हैं। ये मैक्सिमम लोगों की प्रॉब्लम है वॉशरूम में मोबाइल लेकर जाना, ठीक है। आप लोग वॉशरूम में मोबाइल लेकर नहीं जाओगे ना तो आप लोग को थोड़ा सा सोचने का मौका मिलेगा, क्योंकि नाम ही उसका शौचालय है, तो वहाँ पर सोच आएगी आप लोगों को अच्छी, तो आप लोग कुछ ना कुछ अच्छा सोच पाओगे। तो कोशिश करो कि वॉशरूम में मोबाइल लेकर मत जाओ। आप लोग कम से कम अपने आप को एनालाइज कर सकते हो कि पूरे दिन में किस तरीके से दिन आप लोगों का चल रहा है और कैसे आप लोग आगे लेकर चलना चाहते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं यार। बाकी आप लोग प्रॉब्लम फेस करते हैं ये वाली कि हाँ ऐसा कुछ करते हैं वॉशरूम में बैठ के, बताइएगा ज़रा। एक यहाँ पर एक ही इंपॉर्टेंट चीज़ लगी, इसके बेस पर मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में बोला था कि आज की डेट में अगर आप लोग अपनी ज़िंदगी को सही तरीके से लेकर चल रहे हैं तो घर वाले आप लोगों को बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करेंगे। जैसे कि यहाँ पर बोला गया कि वीर सर की क्लास चल रही है, ठीक है, मतलब घर वालों को पता चल जाता है कि टाइम क्या हो गया, यानी कि एक तरीके से टाइम बताने की जरूरत नहीं है, अलार्म लगाने की जरूरत नहीं है, क्लास आ गई है तो इसका मतलब छः बज गए हैं, ठीक है, क्लास खत्म होगी तो इसका मतलब जो है लगभग साढ़े सात बज जाएंगे। तो ये आप लोग समझ सकते हैं, घर वाले ना आप लोगों को डिस्टर्ब भी नहीं करेंगे जब उनको पता चलेगा कि आप लोग पढ़ रहे हैं। तो आप लोग खुद सोचो वो आप लोगों के लिए क्या क्या करने के लिए तैयार हैं, पर आप लोग उनकी खुशी के लिए थोड़ा सा अपने आप को यार पुश तो कर ही सकते हो ना, अपने काम को करने के लिए, अपनी पढ़ाई को अच्छे से ले जाने के लिए। तो ये चीज़ आप लोग हमेशा करिए, वरना बहुत सारी दिक्कतें देखने को मिलती हैं यार ज़िंदगी में, और ये ऐसे ही चलती रहती हैं, ठीक है। तो ये था पर्टिकुलर टॉपिक। आइए अब आगे बढ़ते हैं। जो नेक्स्ट टॉपिक है उसको मैं थोड़ा सा तसल्ली में और डिटेल में डिस्कस करूंगा। बहुत सारे क्वेश्चन भी आप लोगों के आएंगे और कई सारी बातें मैं आप लोगों को यहाँ पर बताने वाला हूँ। अभी है क्या, हमारे देश के अंदर में ब्रोकन राइस जो है उनका एक्सपोर्ट वो यहाँ पर अभी बंद कर दिया है। ब्रोकन राइस मतलब टूटे हुए दाने, मैं अपनी भाषा में बोलूँ ना, दुकान पे जाके किनकी वाले चावल दे देना। किनकी वाले चावल मतलब जो किनकी यानी किनक किनक छोटे छोटे चावल होते हैं। और इंटरेस्टिंग चीज़ ये है, ये जो चावल होते हैं छोटे छोटे से चावल होते हैं, टूटे हुए चावल जिनको बोलते हैं, ये खिचड़ी बनाने के काफ़ी काम आते हैं। आप लोगों ने देखा होगा खिचड़ी काफ़ी अच्छी बनाई जाती है इनसे, क्योंकि मैंने बेसिकली बनाई भी है तो मुझे आइडिया है। बाकी आप लोगों ने खाई नहीं तो खाई तो सबने होगी खिचड़ी, ठीक है। तो खिचड़ी काफ़ी शानदार बनती है <clears throat> जब पेट खराब होता है तो उस टाइम बहुत काम आती है, तो आप लोग इसको देख सकते हैं। पर लेकिन अभी क्या हुआ, अभी यहाँ पर हम लोगों ने इनका जो एक्सपोर्ट यानी कि जिसको बेच रहे थे अभी हम लोगों ने उसको बैन कर दिया, क्योंकि ये बोला गया ये बहुत ज़्यादा बढ़ गया था इसका एक्सपोर्ट। तो ये जो आर्टिकल है ये सब न्यूज़पेपर के द्वारा कवर किया गया और यहाँ पर हमारी कंट्री के ऊपर फिर आरोप भी लगाना स्टार्ट कर देते हैं कि इंडिया जो है वो प्रोटेक्शनिज्म की नीति अपना रहा है, यानी कि अपना जो एक तरीके से जो चीज़ें हैं उसको अपने ही देश के अंदर में एंजॉय कर रहा है, बाहर के लोगों के बारे में नहीं सोच रहा है। तो वो चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलती है। तो ये जो इंपॉर्टेंट टॉपिक इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी हो जाता है और आईआर यानी कि इंटरनेशनल रिलेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखने को मिलेंगी, कई सारी बातें निकल कर आती हैं। पर लेकिन फिलहाल पूरा फोकस मैक्सिमम में कोशिश करूंगा इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा बताया जाए, क्योंकि यूक्रेन वाले मुद्दे और उसकी वजह से जो दिक्कतें हो रही हैं वो आप लोग सब जानती हैं कि यूक्रेन जो है वो दुनिया में लगभग और रसिया मिलकर पच्चीस प्रतिशत गेहूं का सपोर्ट प्रोवाइड करा रहे थे। पर आज की डेट में दिक्कत क्या है, आज की डेट में दिक्कत यह है उसकी वजह से बहुत जगह भुखमरी आ रही है, खासकर अफ्रीका के अंदर में।
अभी ये जो चावल है इनको इसलिए बंद कर दिया गया यहाँ पर क्योंकि कई सारे इशू देखने को मिल रहे थे। हमारे देश के अंदर में इन्फ्लेशन यानी कि महंगाई आना स्टार्ट हो गई थी, और जब जब किसी चीज़ को लेकर महंगाई आती है और हम लोग बाहर बेच जा रहे हैं, क्यों? क्योंकि हम लोग को पैसा चाहिए, हम लोगों ने मतलब जो भी बिजनेसमैन होते हैं तो वो उसको बाहर बेच रहे हैं, तो इसकी वजह से दिक्कत क्या आती है आप खुद सोचो, दिक्कत क्या आएगी? मतलब ऑलरेडी हमारे देश में चीज़ों की कमी है, हम लोग बाहर बेच रहे हैं, तो इससे दिक्कत ये आने वाली है कि आने वाले टाइम में हमारी कंट्री के अंदर और कमी होगी, और कमी होगी तो और लोगों को दिक्कतें देखने को मिलेगी। आज की डेट में जो ब्रोकन राइस का एक्सपोर्ट है यहाँ पर आप लोग देखते हैं चाइना के अंदर अभी रिसेंटली कितना ज़्यादा बढ़ गया है, हमारे देश में से कितना ज़्यादा चाइना खरीद रहा है। अब से पहले यहाँ पर ये ज़्यादा कुछ खरीद नहीं रहा था। सेनेगल, वियतनाम, जिबूती, इंडोनेशिया, ये वो देश हैं जहाँ पर हमारा ये टूटा हुआ चावल जो है वो काफ़ी लार्ज स्केल पर खरीदा जाता है। आप लोगों को एक ऐसी बात बताऊंगा जो सुनकर आप लोग हैरान हो जाओगे। आज के डेट में कई सारे लोग आप लोगों ने देखा होगा और ये आप लोगों ने अपने आप में भी देखा होगा आसपास में, कई सारे बच्चे ऐसे हैं कि घर से पैसा आता है, कई सारे बच्चे ऐसे हैं जो उनको उड़ा देते हैं, और कुछ बच्चे आप लोग ऐसे देखने को मिलेंगे कि अपना पैसा सिंगवा कर रखते हैं कि पहले दूसरा खर्च करवा देते हैं, अपना पैसा आराम से यूटिलाइज करेंगे। ऐसी कंडीशन यहाँ पर आज के डेट में बड़ी बड़ी अमीर कंट्री की देखने को मिल रही है। क्लाइमेट चेंज का मुद्दा आप लोगों को पता है, क्लाइमेट चेंज आज के डेट में ऐसा लग रहा है कि इसको हर एक इंसान जो है वो तराजू में रखकर तोल रहा है कि हमारे यहाँ तो एमिशन कम हुआ है, तुम्हारे यहाँ पर एमिशन ज़्यादा हुआ है, तुमको यहाँ पर तुमने यहाँ दिक्कत क्रिएट कर दिया, मतलब सामने वाला गला पकड़ने के लिए तैयार है। अगर हिस्टोरिकली उठाकर देखोगे यहाँ पर सबसे ज़्यादा एमिशन जो है अमीर कंट्री ने किया है जो कि यूरोप के अंदर में आती है, और इसी के साथ में यहाँ पर US ये कनाडा, इनके द्वारा बहुत ज़्यादा एमिशन किया गया जिसकी वजह से क्लाइमेट चेंज जैसी प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। पर मुद्दा यहाँ पर ये नहीं है कि अभी एमिशन कर दिया तो अब ये क्या कर रहे हैं, अब ये स्मार्ट प्ले कर रहे हैं। स्मार्ट प्ले मतलब आप लोगों को याद होगा मैंने आप लोगों को बताया था कि अगर चावल आप लोगों को आज की डेट में, मतलब चावल की खेती आप लोग कर रहे हैं तो एक किलो चावल अगर आप लोगों को उगाना है, आप लोग यकीन नहीं मानोगे, सुनकर आप लोग हैरान हो जाओगे जो मैं बोलने जा रहा हूँ। आप लोग गूगल में जाकर कंफर्म भी कर सकते हैं इसको कि एक किलोग्राम चावल को उगाने के लिए कितने पानी की जरूरत होती है। बताओ, अंदाजा लगाओ, चलो आप लोग अंदाजा लगाओ, एक किलोग्राम चावल अगर खेत में उगाना है तो कितने पानी की रिक्वायरमेंट होगी उसके लिए, लीटर में बताना आप लोग। 100 लीटर, 200 लीटर, 300 लीटर, 400 लीटर, 500 लीटर, 1000 लीटर, 2000, 5000, 6000, 10000, कितना बताओ। तुक्का मारो, एक तुक्का ही मार के देख लो, जब बताऊंगा तब पता चलेगा। एक किलोग्राम चावल को उगाने के लिए 3 से लेके 5000 लीटर पानी की जरूरत होती है। तो इसका मतलब यह कि अगर एक किलोग्राम चावल हम लोग मार्केट में ले जा रहे हैं, इनडायरेक्ट वे में बोला जाए तो मोटे मोटे तौर पर बोलो तो 4000 लीटर पानी हम लोग बेच रहे हैं। एक लीटर पानी की बोतल कितने की आती है जानते हो? 20 से 30 रुपए की आप लोगों को देखने को मिलेगी मार्केट के अंदर में।
आप लोग सोचो कि यहाँ पर चावल कितने में बेच रहे होंगे हम लोग वहाँ पर। यूएसए जैसी कंट्री, चाइना जैसी कंट्री ये आज के टाइम ना दिमाग लगा रही है। ये क्या कर रही है, जैसे हमारे यहाँ से चावल ले गए, चावल ले गए अपने देश के अंदर में खरीद कर, इनडायरेक्ट वे में देखा जाए तो हम लोगों ने उनको अपने देश का पानी बेच दिया, वाटर बेच दिया। ये कंडीशन आप लोगों को देखने को मिलेगी। और जो भी यहाँ पर हमारे देश से खरीद कर लेकर जा रहे हैं, तो अच्छी बात क्या हो रही है, उनके वहाँ पर उनके वहाँ पर एमिशन हो ही नहीं रहा है किसी चीज़ को लेकर। अब हम लोगों ने अपने यहाँ पर इसको उगाया, हम लोगों ने क्या किया, उनको बेच दिया। तो जो भी मान लीजिए चावल है, आज के डेट में आप लोगों ने देखा होगा, आप लोगों ने कभी खेतों में जाकर गेहूँ काटे हैं, आप लोगों ने किसी ने शायद ये एक्सपीरियंस नहीं किया हो, तो आप लोगों को अगर आज भी देखते हो, कहीं देखे तो होंगे काटते हुए, तो लोग जब गेहूँ काटते हैं तो पहले दराती लेकर बिल्कुल जड़ से काटा करते थे उसको, ठीक है। पर लेकिन अभी जो मशीन आती है उसको थोड़ा सा ऊपर से कट करना स्टार्ट कर देती है वो, तो फिर उसको खेतों में जलाए जाते हैं, तो फिर कहते हैं कि एमिशन निकल रहा है बहुत ज़्यादा। ऐसी ऐसी चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलती हैं। तो ये अमीर कंट्री आज के डेट में यूएसए तो इतना प्ले कर रहा है आज के डेट में। अगर मैं आप लोगों को बताऊं, अपने देश के अंदर में उसका दुनिया भर का क्रूड ऑयल है, कच्चा तेल, पर लेकिन वो क्या कर रहा है, बाहर से तेल खरीद रहा है और उसको यूटिलाइज कर रहा है। क्यों? वो अपने रिसोर्सेज खत्म करना ही नहीं चाहता है। तो ये कहते हैं अमीरत की बात, यानी कि अपना माल रखा हुआ है, आराम से इस्तेमाल करेंगे, सामने वाले का ख़त्म करवा देते हैं पहले। तो ये सिचुएशन देखने को मिलती है। इसके ऊपर कई सारे एक्सपर्ट जो हैं बहुत सारी बातें बताते हैं कि हम लोग बोल तो रहे हैं कि एग्रीकल्चर की चीज़ें हम लोग एक्सपोर्ट कर रहे हैं, इनडायरेक्ट वे में देखा जाए तो हम लोग रॉ मटेरियल अपना एक्सपोर्ट कर रहे हैं जिसमें हम लोगों ने मेहनत की होती है, और रॉ मटेरियल का प्राइस जो है वो कभी भी अच्छा नहीं मिलेगा आप लोगों को। प्राइस किसका अच्छा मिलेगा, वो फिनिश गुड का मिलेगा। समझने के लिए रॉ मटेरियल हम लोगों ने गेहूं बेच दिया, उसका प्राइस अच्छा मिलेगा, या फिर उस गेहूं से ब्रेड बनाकर हम लोगों ने मार्केट में बेची, उसका प्राइस अच्छा मिलेगा, बताओ किसका मिलेगा। तो इससे आप लोग अंदाजा लगा सकते हैं कि किसका प्राइस अच्छा मिल रहा है। तो मैक्सिमम जो डेवलप कंट्री हैं वो बना बनाया प्रोडक्ट बेचते हैं और हम लोग उनको रॉ मटेरियल देते हैं, तो इससे हम लोग को दिक्कतें देखने को मिलती हैं। अभी यहाँ पर जो हम लोगों ने इसको बेचना बंद कर दिया, इसके पीछे कई सारे रीजन बताए जा रहे हैं। सबसे बड़ा रीजन तो इन्फ्लेशन आप लोग बोल सकते हैं। दूसरा बड़ा रीजन यहाँ पर है, आज की डेट में हम लोग राइस से जो है वो वाइन बनाते हैं, शराब आप लोगों को देखने को मिलती है, राइस से लिक्कर बनाया जाता है। यहाँ पर राइस को आज की डेट में कई जगह हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं, इवन अपनी कंट्री में जो एथेनॉल है उसके लिए भी हम लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे क्या होगा, किसानों को और अच्छा फायदा यहाँ पर देखने को मिलेगा, उनको अच्छा प्राइस मिल जाएगा, तो उसमें हम लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। पर लेकिन ऐसी कंडीशन यहाँ पर नॉर्मली देखने को मिलती है। राइस जो है वो कैलोरी में काफ़ी अच्छा होता है, फाइबर इसके अंदर लो होता है। डेली कोशिश करो कि कुछ चावल आप लोग जरूर लो अपनी डाइट के अंदर में, चावल दाल इसी के साथ में मिक्स जो भी सब्जी आप लोग ही है, कुछ ऐसी चीज़ें खाओ जिससे कि आप लोगों की बॉडी में कंप्लीट जो है अच्छे से जो है चीज़ें पहुँचे, ठीक है। हम लोग क्या करते हैं, एक टाइप की चीज़ें खाते रहते हैं कई बार, उसकी वजह से दिक्कतें देखने को मिलती हैं। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो अपनी लाइफ में आप लोग इम्प्रूव इंप्रूवमेंट कर सकते हैं इनको लाकर। जब गवर्नमेंट जो है उसके ऊपर बैन लगा रही है तो इसका मतलब है कि कंट्री के अंदर कमी पड़ गई है, ग्लोबल डिमांड बढ़ गई है, तो इसकी वजह से डोमेस्टिक लेवल पर हमारी कंट्री में दिक्कत ये देखने को मिलती है। हम लोग मानसून पर काफ़ी हद तक डिमांड डिपेंडेंट है और मानसून जब ऊपर नीचे होती है तो हमारे यहाँ पर दिक्कतें देखने को मिलती है।
एक इंटरेस्टिंग चीज़ है, जो खरीफ जो है हमारे देश में क्रॉप की तीन पैटर्न देखने को मिलेंगे, रबी क्रॉप बोलते हैं, खरीफ बोलते हैं और जायद बोलते हैं। चावल जो आप लोगों को देखने को मिलता है वो नॉर्मली यहाँ पर किसके अंदर में आता है, खरीफ क्रॉप के अंदर में आता है। हालांकि पंजाब के अंदर अगर जाओगे तो लगभग दो दो तीन तीन फसल भी लोग ले रहे हैं। क्यों? क्योंकि एमएसपी यानी कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो है वो अच्छा मिलता है, जिसकी वजह से कई सारी और दिक्कतें देखने को मिलती हैं। लोग वो खेती वहाँ पर कर रहे हैं जहाँ पर उस खेती को उगाने के लिए पानी भी बहुत कम है, तो इसके चलते जरूरी यह है कि इसके ऊपर हम लोग को फोकस देना चाहिए। अभी कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स बताऊंगा जिनसे डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है। चावल जो है हमारे देश में सबसे ज़्यादा खाया जाने वाला अनाज है। चावल के बाद में दूसरे नंबर पर आप लोग क्या देखने को मिलेगा, गेहूं देखने को मिलेगा। मतलब चावल जो है वो गेहूं से भी ज़्यादा खाया जाता है, ये समझ सकते हैं आप लोग। इसको उगाने के लिए 22 से लेकर 32 डिग्री यानी कि एक हाई ह्यूमिडिटी वाला टेम्परेचर चाहिए। रेनफॉल ज़बरदस्त चाहिए, 150 से लेकर 300 सेंटीमीटर तक रेनफॉल चाहिए। मिट्टी जो होनी चाहिए वो डीप क्ले या फिर लूमी सॉइल होनी चाहिए। ये सारे जियोग्राफी के अंदर एनसीईआरटी के अंदर मेंशन है, तो उससे आप लोग कनेक्ट करके इसको देख सकते हैं। टॉप राइस प्रोड्यूसिंग स्टेट कौन से हैं? सबसे टॉप पर वन नंबर पर आता है वेस्ट बंगाल, दूसरे नंबर पर पंजाब, तीसरे पर उत्तर प्रदेश, चौथे पर आंध्र प्रदेश और पांचवें पर बिहार। तो ये पांच याद रखिएगा। बाकी अगर बात करें हमारी कंट्री में कई सारे प्रोग्राम हैं, जैसे नेशनल फूड सिक्योरिटी मिशन, इसी के साथ में हाइब्रिड राइस सीड प्रोडक्शन, राष्ट्रीय कृषि विकास योजना, ये इसी के ऊपर काम करते हैं। ये भी आप लोग यहाँ पर देखते हैं मेजर राइस प्रोड्यूसिंग जो स्टेट आप लोग यहाँ पर देखें, और बाकी यहाँ पर भी आप लोग देखते हैं कि biggest rice production in India, तो सबसे ज़्यादा कहाँ पर है, वो वेस्ट बंगाल के अंदर देखने को मिलेगा। तो ये कुछ ऐसी बेसिक चीज़ें हैं जहाँ से अक्सर आप लोगों से क्वेश्चन पूछे आते हैं एग्जाम के अंदर में, तो अगर इन चीज़ों को आप लोग तैयार कर लोगे तो कोई भी दिक्कत आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है। अभी यहाँ पर मैं आप लोगों से क्वेश्चन अटेम्प्ट कराऊंगा, उसमें आप लोग समझ सकते हैं कि यहाँ से क्वेश्चन जो है वो कैसे पूछे जाते हैं। जैसे मैंने अभी आप लोगों से खरीफ क्रॉप के बारे में बातें की, तो यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से पूछ लिए जाते हैं। जैसे कि आप लोग देखो, सबसे पहले तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि एक तरीके से बोला गया कि, कि यहाँ पर which one is the largest exporter of rice in the world, last five year में सबसे ज़्यादा राइस किसने एक्सपोर्ट किया है। तो ये हमारे लिए बड़ी चिंता की बात है कि हम लोगों ने सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट किया राइस। तो यहाँ पर 2019 में यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया, ठीक है। इसी के साथ में कंसिडर करना है कौन सी स्टेटमेंट जो है वो खरीफ क्रॉप है, कॉटन, ग्राउंडनट, राइस और वीट, ऐसे क्वेश्चन आप लोगों से डायरेक्ट पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आंसर क्या है यहाँ पर, आंसर सी सही है। सी सही है मतलब फोर्थ जो है जो वीट है, राइस मैंने बता दिया अभी खरीफ क्रॉप है, यानी कि ये तो हो ही नहीं सकता यहाँ पर। तो दो के बारे में कम से कम अगर आप लोगों को पता है तो वीट जो है वो रबी क्रॉप आप लोगों को देखने को मिलती है। तो कुछ ऐसी बेसिक क्रॉप है जो आप लोगों के लोकल एरिया में भी उगाई जाती हैं, एटलीस्ट उनके नाम आप लोगों को याद रखने हैं। अगर और ज़्यादा चीज़ें याद नहीं रखते तो उनके नाम कम से कम एक्सपेक्ट किए जाते हैं इंटरव्यूअर के द्वारा कि इनके नाम तो ये इंसान जो है वो बताए देगा। तो ये चीज़ आप लोग हमेशा ध्यान रखिएगा, डायरेक्ट क्वेश्चन अगर पूछा जाए तो कंफ्यूज नहीं होना है। एक यहाँ पर बात की जा रही है राइस कल्टीवेशन के बारे में, टेम्परेचर इन सब चीज़ों के बारे में पूछ ले तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि कितना टेम्परेचर होना चाहिए, लो ह्यूमिडिटी होनी चाहिए। दूसरा बोला गया इतना रेनफॉल होना चाहिए, ठीक है, डेढ़ सौ से लेकर तीन सौ तक का। मिट्टी जो है यहाँ पर कैसी होनी चाहिए, तो डीप क्ले या लूमी सॉइल होनी चाहिए।
तो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा सही आंसर क्या है। पहली स्टेटमेंट आधी तो सही दे दी, दूसरी में क्या बोल दिया, लो ह्यूमिडिटी बोल दिया, जबकि हाई होनी चाहिए। तो आंसर क्या हो गया, आंसर भी हो गया। तो डायरेक्ट क्वेश्चन एग्जाम में आप लोगों को देखने को मिलते हैं। तो किसी भी सिस्टम को अगर समझो ना, उसको अच्छे से एक बार समझ लो ताकि कोई भी डाउट देखने को न मिले, यानी कि ढंग से टॉपिक को तैयार करना है। ओके, यहाँ पर तो मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ, मैं वैसे बोल रहा हूँ, अगर कुछ भी आप लोग खुद से ही पढ़ते हो ना, पहले एक बार उसकी रीडिंग करो, फिर उस टॉपिक को दो एक बार और पढ़ लो अच्छे से, फिर तीसरी बार पढ़ने से पहले एक बार उसके क्वेश्चन यानी कि एमसीक्यू प्रैक्टिस कर लो। उस टॉपिक को आप लोग कभी भूलोगे नहीं, लंबे समय तक आप लोग उसको याद रखोगे। तो प्रैक्टिस इसीलिए मैं कराता हूँ ताकि आप लोग लंबे समय तक चीज़ों को याद रखो। एग्रीकल्चर जो है वो कहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलते हैं, अगर बात करें ये यूनियन लिस्ट में है, ये स्टेट लिस्ट में है, या फिर कॉन्करेंट लिस्ट में है, ये आप लोगों को बताना है कि ये कहाँ पर है। ठीक है, फाइनेंस कमीशन के द्वारा इसके बारे में कुछ बातें बोली गई थी कि इस लिस्ट में से हटाकर उस लिस्ट में डाल दो। ठीक है, उसके पीछे रीज़न क्या था वो भी आप लोग बताइए, देखता हूँ आप लोगों को याद है क्या, ये भी मैंने आप लोगों को पढ़ाया था। ठीक है, तो पूरा आर्टिकल है, डाउट कहीं पर हो तो बताना और फीडबैक जरूर देना, जो भी आप लोगों को लगता है समझ में आया या फिर समझ में नहीं आया, डाउट है तो पूछ भी लेना उसको। ठीक है, एक डायलॉग आप लोगों ने सुना होगा, an apple a day keeps the doctor away, यानी कि डेली अगर आप लोग एक एप्पल खाते हैं तो आप लोग कभी डॉक्टर के पास नहीं जाएंगे, ऐसी बातें बोली जाती है। यानी कि इतना अच्छा माना जाता है एप्पल। और आप लोगों ने देखा होगा एप्पल का जो प्राइस है, यानी कि जो भाव है, वो रेयरली सौ के नीचे आता है। मैक्सिमम टाइम आप लोगों को सौ से ऊपर ही देखने को मिलता है। इसलिए एप्पल जो है वो कई बार अमीरों का फ्रूट भी बोला जाता है, जबकि जो आम है उसको तो आम आदमी भी खा लेता है आराम से, ठीक है। पर एप्पल जो है और अनार जो है, ये दो चीज़ें ऐसी हैं कि इंसानों को अगर खाने को मिलती है तो अक्सर बीमारी के टाइम पर खाने को मिलती है, या फिर एक ऐसा अमीर आदमी जो कि रेगुलर उसको खा सकता है कि ठीक ठाक परिवार से आता है। तो ये गाँव में तो खासकर अगर देखा जाए तो नॉर्मली ये पैटर्न आप लोगों को देखने को मिलते हैं। सिटीज़ में आदमी थोड़ा सा हेल्थ का ध्यान रखने के लिए कॉन्शियस हो गए, क्योंकि जो बॉडी है उसको रेस्ट ज़्यादा मिलता है, गाँव में जो है फिजिकल एक्टिविटी ज़्यादा हो जाती है, तो बहुत सारे ऐसे इश्यूज़ हैं। ये तो हो गई एप्पल की बात। आप में से कितने ऐसे लोग हैं जो डेली रेगुलर एक एप्पल खा पाते हैं? है कोई ऐसा? एक और अगर खाने के बारे में बात बताऊंगा अभी आप लोगों को छोटी सी एक, जो कि अपनी लाइफ में इंक्लूड कर सकते हैं। एक बच्चा बोल भी रहा था कि सर जैसे कि हम लोग लाइब्रेरी में पढ़ते हैं जाकर, तो हम लोग क्या कर सकते हैं? तो बहुत सारे लोग हैं, कई सारे तरीके अपना सकते हैं आप लोग यहाँ पर। जैसे कि जब आप लोग पढ़ने बैठे, आप लोग क्या करो, मूंगफली जो है ना बहुत ही अच्छा सोर्स है, मूंगफली आप लोग यूज़ कर सकते हो। और मूंगफली भी क्या करना है आप लोगों को, ऐसा नहीं कि आप लोगों को जो मार्केट से लेकर आनी है कि जो यानी तली हुई मूंगफली ऐसी लेकर आनी है, नहीं, कच्ची मूंगफली का पैकेट लेना, बड़ा ही सस्ता सा आ जाएगा, और घर पर लाकर उसको भून लेना। आप लोगों को अक्सर मैं बोलूँ, मैं जैसे कि जैसे कोई काम करता हूँ और मुझे लगता है कि लंबे समय तक बैठना है, तो मूंगफली और मखाने जो हैं, ये दो चीज़ें ऐसी हैं जो कि आप लोगों को जब भी आप लोग खाओगे थोड़ा सा भी, तो आप लोगों की बॉडी जो है जल्दी ही एक तरीके से आप लोगों को भूख कम लगेगी काफ़ी ज़्यादा, और आप लोगों के अंदर एनर्जी जो है वो मेंटेन रहेगी। और सबसे बड़ी चीज़ क्या है इन दोनों की, मूंगफली और मखाने की, ये आप लोगों का फैट नहीं बढ़ने देता, ठीक है।
और आप लोगों को काफ़ी एक हेल्दी जो एक आप लोग बोल सकते हैं कि एक डाइट में इसको काउंट किया जाता है, ठीक है। तो और बाकी अपना वाटर इनटेक जो है, इनके पानी जो है वो बराबर पीते रहिए, तो कोई दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है। अभी एप्पल के बारे में जो दिक्कत निकल कर आ रही है, ये आ रही है हिमाचल प्रदेश से। हिमाचल प्रदेश से मतलब अगर आप लोग बात करेंगे तो हिमाचल प्रदेश जो है हमारे देश में, हिमाचल प्रदेश हो गया, जम्मू एंड कश्मीर हो गया, ये जो रीज़न है हमारे केस में एप्पल को उगाने के लिए गढ़ माने जाते हैं। गढ़ मतलब जहाँ पर काफ़ी लार्ज स्केल पर चीज़ें जो हैं वो उगाई जाती हैं। पर लेकिन दिक्कत क्या है, एक इंसान को मैं बोलूँ मैं बोलूँ कि एक बच्चे को अपना मोबाइल नंबर दे दो और बोलूँ कि यार तू मेरे साथ में बात कर लेना जब भी कोई टेंशन हो, टेंशन फ्री होकर बात करना, आराम से तुम्हारी टेंशन जो है मैं सुलझा दूंगा। दूसरा बच्चा मांग रहा है, उसको मैं दे नहीं रहा हूँ नंबर, मैं कह रहा हूँ कि नहीं उसी को दूंगा, बस उसी से बात करूँगा। तो ये क्या हो गया, गलत बात है ना। अभी दिक्कत क्या देखने को मिल रही है, जम्मू एंड कश्मीर में जो एप्पल बेचने वाले लोग हैं उनको एमएसपी दिया जा रहा है, यानी कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस, यानी कि उनका जो एप्पल है एक पर्टिकुलर भाव में मार्केट में बेचा जाता है। हालांकि उसके पीछे रीज़न था, जब से वहाँ पर आर्टिकल 370 जो है वो चेंज किया गया तब से लेकर वहाँ पर एप्पल की खेती भी बर्बाद हो रही थी, वैसे तो लोग बेसिकली दिक्कत में आए रहे थे, तो इसलिए उसको मिनिमम सपोर्ट प्राइस दिया गया। पर लेकिन अगर हिमाचल प्रदेश के बारे में बात करते हैं, वहाँ पर काफ़ी लंबे समय से लगभग नाइनटीन सेवेंटीज़ एटीज़ से लेके एप्पल उगाने वालों के लिए बहुत बड़ी सपोर्ट प्रोवाइड करवाई गई। जैसे कि उनको जो नहीं नर्सरी में उगाए गए सेटअप दिए गए उनको, प्लांट्स दिए गए उनको, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसको उगा सकें। ट्रांसपोर्ट में सब्सिडी दी गई उनको, कार्टून दिए गए उनको, ये इस तरीके से नहीं है जिसमें सामान रखा जाता है, इसको बेसिकली एप्पल जो रखा जाता है इसको कार्टून बोलते हैं यहाँ पर। इसी के साथ में उनको कई सारे कंसेशन दिए गए उनके टूल पर। इसी के साथ में स्पेशल मॉनेटरी यानी कि पैसों की भी हेल्प दी गई, जो कि गरीब और जो दलित जो किसान था एप्पल उगाने वाला। तो बहुत सारे ऐसे इनिशिएटिव स्टार्ट किए गए। तो जब तुम ऐसे इनिशिएटिव स्टार्ट कर रहे हो तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब तो है कि तुम चाह रहे हो कि राज्य के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं वो एप्पल उगाने लगे। और ये कब किए तुमने, नाइनटीन सेवेंटीज़ और एटीज़ में किए। अभी हम लोग कहाँ हैं, हम लोग अभी यहाँ पर अभी हम लोग यहाँ पर 2022 में बैठे हुए हैं। तो यानी कहने का मतलब ये कि पिछले 40 से 50 सालों में आप लोगों ने पूरा सपोर्ट प्रोवाइड कराया कि लोग जो हैं वो एप्पल की खेती करने लगे, और हुआ भी यही, दबाकर लोगों ने यहाँ पर एप्पल की जो है वो खेती स्टार्ट कर दी हिमाचल प्रदेश के अंदर में। आज की डेट में काफ़ी लार्ज स्केल पर यहाँ पर एप्पल की खेती होती नजर आती है। तो अभी यहाँ पर कुछ चेंज होते हैं जिसकी वजह से हिमाचल प्रदेश के जो एप्पल उगाने वाले जो लोग हैं वो सड़कों पर उतर आते हैं, उनको काफ़ी सारी दिक्कतें देखने को मिल रही हैं। उसके कुछ रीज़न है जो दिक्कतें देखने को मिल रही हैं। एप्पल बेचने के दो तरीके हैं, एक तो आप लोग जो बड़े जो खरीदार हैं मार्केट के, जो बिग प्लेयर हैं उनको बेच लें, दूसरे आप लोग अपनी लोकल मार्केट में बेच लें। तो यहाँ पर दिक्कतें क्या हैं जो सबसे बड़ी अभी निकल कर आ रही है, यहाँ पर एक तो सबसे बड़ी जो चीज़ निकल कर आ रही है, लोग इसलिए यहाँ पर प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि उनका इनपुट कॉस्ट जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है। यानी कि जो एप्पल को उगाने के लिए फर्टिलाइजर हो गया, इंसेक्टिसाइड हो गया, या फिर यहाँ पर फंगिसाइड्स हो गया, यानी कि जो ये भी यहाँ पर जो चीज़ यूज़ करते थे उनका प्राइस जो है लगभग 300% बढ़ गया है इनको उगाने का प्राइस।
दूसरा यहाँ पर ये तो बढ़ी रहा है, दूसरा यहाँ पर एप्पल का जो कार्टून होता है या फिर जो ट्रे होती है, यानी कि जो पैकेजिंग मटेरियल है यहाँ पर, वो उसका भी प्राइस जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है। एक टाइम पर ऐसा था यहाँ पर लगभग दस साल पहले, आठ साल पहले तीस रुपये का ये कार्टून आता था, अब ये कार्टून एक सौ तीस रुपये का आता है। तो आप लोग सोचो कि यहाँ पर ये जो कार्टून है एक सौ तीस रुपये का बढ़ गया है और अभी यहाँ पर जो जीएसटी है इस कार्टून के ऊपर जो पहले बारह प्रतिशत लगती थी, अब वही जीएसटी यानी कि गुड्स एंड सर्विस टैक्स छः प्रतिशत और बढ़ा दिया, यानी कि अट्ठारह प्रतिशत कर दिया। तो यानी कि गवर्नमेंट क्या चाह रही है, गवर्नमेंट चाह रही है कि इस तरीके के जो कार्टून है उसमें रखकर जो है ये एप्पल जो है न बेचे जाएं, क्योंकि इस तरह के कार्टून में जाते हैं तो वो लोकल मार्केट में जाते हैं और जब फुल पैकेजिंग होकर जाती है तो यहाँ पर बड़े बड़े प्लेयर खरीद के लेकर जाते हैं, तो मार्ट में बिक रहे हैं, कहीं और बाहर सप्लाई हो रहे हैं, तो वो फिर वो काम होता है। तो गवर्नमेंट चाहती है कि जो बिचौलिया है, जो ये कार्टून बनाते हैं, उनको बीच में से निकाला जाए। पर लेकिन इसकी वजह से किसानों को क्या दिक्कत हो रही है, किसान ये बोल रहे हैं कि जो बिग प्लेयर हैं, जिनको आप लोग बेचते हैं कि उन बिग प्लेयर को लाकर आप लोगों को एप्पल बेचना है, तो लार्ज स्केल में जो है एप्पल आप लोग बेच सको अच्छे लेवल पर, वो सारे के सारे ये बोलते हैं कि हम लोग को क्वालिटी वाला एप्पल चाहिएगा, जबकि लोकल मार्केट में ये जो थे लो क्वालिटी का एप्पल भी निकाल पाते थे और वहाँ पर सारे एप्पल जो है इनको हाई क्वालिटी के निकालने पड़ेंगे। तो ये काफ़ी बड़ी यहाँ पर दिक्कत देखने को मिल रही है, जिसकी वजह से ये इशू निकल कर आ रहा है। यानी कि ये माना जा रहा है कि अगर यहाँ पर यही कंडीशन बनी रही तो खेती करने वाले एप्पल के जो खेती करने वाले जो लोग हैं वो परेशान हो जाएंगे, ठीक है। एक तो एप्पल उधर है, आप लोगों को आईफोन देखने को मिल रहा है और एक एप्पल ये है, ठीक है। तो यहाँ पर किसान जो है इस एप्पल को लेकर परेशान है और वहाँ पर जो एप्पल कंपनी है वो मजे ले रही है। उसकी इकोनॉमी, उसकी जो पावर है उसकी ट्रिलियंस में आप लोगों को देखने को मिलेगी। हमारे अगर बात करें नॉर्मली ना कि एक तरीके से किसी देश की इकोनॉमी कितनी है, तो आप लोग अपने देश की इकोनॉमी कितनी है बताइए ज़रा। हमारे देश की इकोनॉमी कितनी है? एक ट्रिलियन, दो ट्रिलियन, तीन ट्रिलियन, बताइए। चलिए देखता हूँ कौन कौन बताता है। अभी फिलहाल के टाइम पर जो एप्पल की जो खेती है उससे पाँच हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए की इकोनॉमी जनरेट होती है, आप लोग समझ सकते हैं। तो इतनी पावरफुल यहाँ पर ये आज के डेट में खेती की जाती है। तो ऐसी खेती में अगर आप लोग इस तरीके से लापरवाही बरतोगे तो लोग जो है वो काफ़ी फ्रस्ट्रेट होंगे, परेशान होंगे और इसका खामियाजा फिर आप लोगों को ही भुगतना पड़ेगा। तो ये बातें यहाँ पर बोली जा रही है। आप लोग कितने सहमत हैं इस चीज़ से यहाँ पर कि जो सही कर रही है गवर्नमेंट की यहाँ पर जम्मू एंड कश्मीर के अंदर में मिनिमम सपोर्ट प्राइस दे रही है और यहाँ पर मिनिमम सपोर्ट प्राइस दे नहीं रही है। अब कई सारे लोग ये बोलेंगे सर ये मिनिमम सपोर्ट प्राइस का फ़ायदा क्या होता है। मान लीजिए मैं एप्पल बेचने वाला एक किसान हूँ, अब मुझे एप्पल बेचने हैं, तो मुझे एप्पल बेचने हैं तो सबसे बड़ी बात जो देखने को मिलेगी यहाँ पर मार्केट में एक प्राइस डिसाइड कर रखा है कि इस प्राइस पर एप्पल जो है वो खरीदे जाएंगे, यानी कि वो प्राइस जो है कि डेढ़ सौ रुपये से किलो से नीचे जो है एप्पल मार्केट में आप लोगों को नहीं बेचने हैं। अगर डेढ़ सौ रुपये से ऊपर आप लोग ये तो बेचो कहीं और जाकर, वरना हम खरीद लेंगे, गवर्नमेंट ने ये बोला। पर लेकिन ये बोला ओनली जम्मू एंड कश्मीर वालों के लिए, ये हिमाचल प्रदेश वालों के लिए नहीं बोला। अब यहाँ पर जो भी खरीदने आ रहा है वो बोल रहा है मार्केट में भाई मुझे सौ रुपये में चाहिए, सौ से फालतू नहीं दे सकता। अब मजबूरन उनको इससे भी नीचे बेचने पड़ते हैं क्योंकि सामने वाला भाव बढ़ाने के लिए तैयार ही नहीं है। तो दिक्कत उनको बहुत सारी फेस करनी पड़ रही है, तो इसके चलते वो जो है सड़कों पर उतर आए। आप लोगों को पता है हमारे देश में सबसे बड़ी सॉल्यूशन क्या लगता है कि जब कोई सॉल्यूशन नहीं निकला है तो सड़कों पर उतराओ, तब जाकर गवर्नमेंट सुनती है। क्या गवर्नमेंट को नहीं पता ये प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं यहाँ पर जो किसान, वो खुद भी यहाँ पर सोल्यूशन निकाल सकती है, पर लेकिन रियलिटी में वो चीज़ें नहीं होती हैं जिसकी वजह से सबसे ज़्यादा दिक्कतें निकल कर आती है। कोई कोई इंसान ऐसा है जो कि अपनी ड्यूटी को प्रॉपर वे में फॉलो करता है, वरना ज़्यादातर दिक्कतें देखने को मिलती हैं और लोग जो हैं फ्रस्ट्रेट और परेशान होते रहते हैं उसको लेकर। तो ये पूरा टॉपिक था। I hope कि आप लोगों के माइंड में कन्फ्यूजन जो है वो दूर हो गया होगा। आगे अगर एप्पल के बारे में कुछ लिखने के लिए आए तो आप लोग आसानी से उसको टैकल कर पाओगे। ओके दोस्तों, कल को चलकर अगर आप लोग किसी भी पोस्ट पर बैठते हो, किसी भी गवर्नमेंट ऑफिस के अंदर में, तो बहुत सारी ऐसे चैलेंजेस आप लोगों के सामने आएंगे जिसमें आप लोगों को शाम दाम दंड भेद लगाना पड़ेगा। अभी यहाँ पर जो एक आईपीएस ऑफिसर हैं उनके द्वारा महाराष्ट्र का जो सोलापुर डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर ये हूच जो बेसिकली होता है इलीगल तरीके से बनाई गई शराब, उसके धंधे को उनके द्वारा जो है अभी यहाँ पर कंट्रोल किया गया। तो प्रॉपर सिस्टमेटिक वे में इनके द्वारा यहाँ पर काम किया गया। तो ये एक अच्छी गवर्नेंस का एक शानदार उदाहरण आप लोग बोल सकते हैं, जो कि आप लोग एग्जाम्पल के तौर पर कोड भी कर सकते हैं अगर कहीं लिखने के लिए आ जाए कि इंडियन पुलिस सर्विसेज के जो ऑफिसर्स हैं उनके द्वारा सॉफ्ट पावर यूज़ किया गया। सॉफ्ट पुलिसिंग मतलब कि यारी दोस्ती कर कर, चीज़ों को समझा कर, एडवर्टीजमेंट कर कर उस तरीके से काम किया गया। सॉफ्ट पावर का मतलब क्या होता है, जब किसी एक देश के साथ में दूसरे देश के रिलेशन बनाने होते हैं तो सॉफ्ट पावर बोलते हैं, कई बार काफ़ी अच्छा रोल प्ले करते हैं। जैसे कि रिलीजन के नाम पर एक दूसरे के साथ में कनेक्टिविटी, एजुकेशन के नाम पर कनेक्टिविटी, हेल्थ के नाम पर कनेक्टिविटी, कल्चर के नाम पर कनेक्टिविटी, एक कंट्री से दूसरे कंट्री में लोग काम व्यापार करने जा रहे हैं उसके नाम पर कनेक्टिविटी। तो ये सिस्टम आप लोगों को देखने को मिलेगा। नॉर्मली जो शब्द मैं आप लोगों को यहाँ पर बताना चाहता हूँ, आप लोगों ने सुना होगा अल्कोहल, ठीक है। तो अल्कोहल नॉर्मली जो इंसान पीता है तो एक तरीके से पीने के बाद में एक अलग ही लगता है मदमस्त हो गया इंसान, ठीक है, ऐसा लगता है किसी और दुनिया में चला है। पर लेकिन वो शॉर्ट टर्म टेम्परेरी एक तरीका आप लोग बोल सकते हैं कि इंजॉयमेंट का एक साधन होता है, पर लॉन्ग टर्म पर वो काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है, क्योंकि अल्कोहल जो है उसके अंदर आप लोगों को इथाइल अल्कोहल या फिर एथेनॉल देखने को मिलते हैं। अगर उसकी ज़्यादा क्वांटिटी इंसान की बॉडी में जाती है तो वो काफ़ी नेगेटिव इम्पैक्ट यहाँ पर डालती हुई नजर आती है। अगर प्रॉपर एक सिस्टमेटिक तरीके से बनाई गई शराब जो है उसमें शुगर और स्टार्च यूज़ किया जाता है, अल्कोहल जो बेसिकली बनाने के लिए एक पर्टिकुलर एक अल्कोहल कॉन्सेंट्रेशन पे ले जाकर एक बैलेंस वे में शराब बनाई जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर जितनी पुरानी शराब होती है उतना ही शानदार ये माना जाता है कि वो एक तरीके से अच्छी रहेगी। पर लेकिन आज के डेट में क्या चलते हैं, आप लोगों ने देखा होगा पोवे पीते हैं लोग, यानी कि कहीं लोकल एरिया में ठेके पर बनती है शराब, उसी को लेकर आ गए, उसको इलिसिट लिकर या फिर हूच बोलते हैं, यानी कि नकली शराब भी आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं। वो एक ऐसी शराब होती है जो कि इंसान की बॉडी को बहुत हद तक बर्बाद कर सकती है। कई सारे लोग उसको पीने की वजह से अंधे हो जाते हैं, कई सारे लोगों की जो है डेथ यानी कि जान चली जाती है बिल्कुल। और ये जो अभी आप लोग सुन रहे हैं ना, ये बार बार मैं बोल रहा हूँ हूच स्ट्रेटजी, तो अलास्का जो कि यूएसए के अंदर एक रीजन आप लोगों को देखने को मिलेगा।
एग्जैक्ट लोकेशन आप लोग यहाँ पर देखते हैं, एग्जैक्ट लोकेशन कहाँ पर पड़ेगी तो ये आप लोगों के सामने है, ठीक है। तो ये रीज़न पहले रसिया का हुआ करता था, फिर इसको यूएसए ने परचेज कर लिया <laughs> पर लेकिन वही किस्मत किस्मत की बात है, आज की डेट में ये यूएसए के अंडर में है। रसिया ने कब बेचा था इसको आप लोग ये बताइएगा। यहाँ पर ये वर्ड यूज़ किया था हुचिनो। हुचिनो जो है यहाँ पर ये शब्द यूज़ किया था बेसिकली, यहाँ से टर्म निकल कर आई अलास्का के अंदर से। तो यहाँ पर अब हमारे देश के अंदर भी इसी को यूज़ किया जा रहा है, जो कि गलत तरीके से बनाई गई जो शराब है उसके लिए यहाँ पर हम लोग ये शब्द इस्तेमाल कर रहे हैं। तो इसको यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है कि इसको ठीक करना, और इसके लिए अलग-अलग लोगों की अलग-अलग रेस्पॉन्सिबिलिटी भी यहाँ पर बताई गई है। सबसे बड़ी तो रेस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में अगर मैं बात करूँ उससे पहले एक डेटा बता देता हूँ। हमारे देश, देश में N C R B, national crime record bureau का नाम आप लोगों ने कई बार मेरे मुंह से सुना होगा। ये किस मिनिस्ट्री के अंडर में आती है? ये मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर के अंडर में आती है। इसने कई बार चिल्ला चिल्ला कर ये बोला है कि भाई साहब इसकी वजह से लोगों की जान जाती है काफ़ी लार्ज स्केल पर। तो दो हज़ार छः, दो हज़ार सोलह से लेके 2020 तक का अगर आंकड़ा माने, ये गलत तरीके की नकली शराब पीने की वजह से आप लोग हैरान हो जाओगे सुन के 6172 लोगों की जान चलेगी गलत शराब पीने से। वो गए थे मज़ा लेने के लिए, कुछ दुख दर्द भुलाने के लिए, पर लेकिन वहाँ पर उनकी जान चलेगी ये गलत तरीके की शराब पीने की वजह से। तो ये इशू आप लोगों को देखने को मिलते हैं। तो ऐसा नहीं है कि यहाँ पर इन चीज़ों के ऊपर काम नहीं किए जाते हैं। हमारे संविधान के अंदर इवन संविधान निर्माताओं के द्वारा आर्टिकल तक रखे गए हैं पार्ट 4 के अंदर में, जिसको आप लोग बोलते हैं डीपीएसपी, यानी कि directive principle of state policy. मतलब यानी कि ये वो डायरेक्टिव्स हैं जो स्टेट को गाइड करते हैं कि आप लोगों को ऐसी पॉलिसी बनानी है। तो उसमें जो आर्टिकल 47 है ये आप लोग याद रख लेना, किसी भी नशीले पदार्थ के बारे में कुछ भी कुछ लिखने के लिए आ जाए तो आप लोग इसको वहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, यानी कि ये शब्द वहाँ पर इस्तेमाल किया जा सकता है, ये पर्टिकुलर आर्टिकल वहाँ पर इस्तेमाल किया जा सकता है, ठीक है। इसी के साथ में यहाँ पर अगर कल को कोई भी दिक्कत देखने को मिलती है तो पुलिस जो है उसको बेसिकली काफ़ी बड़ा रोल प्ले करना होता है कि कैसे इसको कंट्रोल करना है। तो पुलिस में यहाँ पर प्रॉपर डायरेक्शन, प्रॉपर ड्यूटी दी जाती है। करप्शन, जैसे कि बिहार में, गुजरात में आप लोग जाओगे तो शराब पीना जो है वो गलत है, यानी कि एक तरीके से इलीगल माना जाता है। यहाँ पर नीतीश कुमार साहब के द्वारा तो यहाँ पर ड्रोन तक लगा दी कि कोई शराब पीता हुआ देखा गया तो ड्रोन से पकड़ लो उसको, ठीक है। तो ये कंडीशन आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये गलत तरीके की शराब से लोगों को बचाने के लिए शाम दाम दंड भेद लगाए जाते हैं, ऐसा नहीं कि हवा हवा में बातें चल रही है। तो यहाँ पर मीडिया काफ़ी बड़ा रोल प्ले करती है कि कैसे इसको कंट्रोल करना है, तो इस तरीके से भी आप लोग समझ सकते हैं। यानी कि बहुत सारे ऐसे तरीके खोजने की कोशिश की जाती है और अलग अलग यहाँ पर ऑपरेशन भी चलाए गए, ऑपरेशन परिवर्तन चलाया गया इसी मुद्दे को ध्यान में रखते हुए, पब्लिक में कंपेन कराए गए, रिहेबिलिटेशन प्रोसीजर के लिए काम किया गया। तो बहुत सारे ऐसे मुद्दे आप लोगों को देखने को मिलेंगे जिन पे काम किया गया, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें हैं यहाँ पर कि पुलिस किस तरीके से यहाँ पर काम कर सकती है, स्टेट गवर्नमेंट या फिर कैसे यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो लाइबल है यहाँ पर इन चीज़ों के लिए, और क्या-क्या मुद्दे हैं यहाँ पर, मीडिया कैसे, मिनिस्टर, एमएलए, ये भी यहाँ पर काफ़ी बड़े रेस्पॉन्सिबल है। अभी दिल्ली के अंदर आप लोग देखो इसको लेकर काफ़ी बड़ा मुद्दा हो गया। तो रेस्पॉन्सिबिलिटी के तरीके से काम नहीं करेंगे तो फिर ऐसे रिजल्ट आप लोगों के सामने निकल कर आएंगे, ठीक है। तो आप लोग खुद सोचिए यार, एक इंसान जो है वो शराब पिए पड़ा हुआ है देश के अंदर में और एक इंसान जो है वो अपने काम पर लगा है, तो कौन सा देश जो है वो ज़्यादा प्रोडक्टिव रहेगा? देश की भी प्रोडक्टिविटी कम होती है अगर नशीले पदार्थ के सेवन लोग जो है करते हैं, देश की प्रोडक्टिविटी घटती है इससे। आप लोगों ने उड़ता पंजाब मूवी देखी है तो उसमें क्या क्या इशू निकल कर आ रहे हैं। इवन कई जगह कई सारी ऐसी जो एक तरीके से लड़कियां भी हैं आज के डेट में, ये माना जा रहा है कि वो भी काफ़ी लार्ज स्केल पर यहाँ पर जो ड्रिंकिंग और स्मोकिंग करती हुई पाई जाती हैं। यानी कि एक तरीके से जो कल्चर जो आज के डेट में ओ टी टी प्लेटफॉर्म हो गए, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हो गए, इनको देख देख कर लोग जो हैं वो एक अलग ही तरीके की ज़िंदगी जीना पसंद कर रहे हैं। तो इसके चलते यहाँ पर ये इशू देखने को मिल रहे हैं, जिसके चलते लोगों को अवेयर करना चाहिए और इसके ऊपर काम करना चाहिए, वरना आने वाले टाइम में ये इशू बहुत बड़ा देखने को मिलेगा। क्योंकि 6000 लोगों की जान तो अभी मैंने आप लोगों को बता दी, तो और भी नंबर बढ़ सकते हैं ये, ठीक है। तो इसके ऊपर काम करना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है। तो ये पूरा एक आर्टिकल था। बाकी आर्टिकल 47 जो है वो मैंने आप लोगों को बताया, वो याद रखिएगा, डीपीएसपी के अंदर में आता है। वैसे डीपीएसपी के अंदर में किस आर्टिकल से किस आर्टिकल तक आर्टिकल आते हैं, क्या आप लोगों को पता है? तो इसके बारे में बताइएगा। एक जो आर्टिकल है जो मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूँ, जब कोई जो महिला होती है उसको मैटरनिटी लीव दी जाती है, यानी कि बच्चा पैदा होने के बाद में एक छुट्टी के लिए एक लीव दी जाती है, मतलब छुट्टी दी जाती है, तो कौन से आर्टिकल के अंदर मेंशन है इसके बारे में? ये आर्टिकल कई सारे स्टेट पीसीएस में रिसेंटली अभी पूछा गया। और अगर वुमेन एम्पावरमेंट के बारे में कुछ लिखने के लिए आए और अपने संविधान का एंगल आप लोगों को कुछ लिखना है तो ये आर्टिकल भी आप लोग वहाँ पर मेंशन कर सकते हैं, अनुच्छेद। तो इसलिए कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल है जो आप लोग याद रखिए हमेशा। एक छोटी सी बात बोलूँ मैं आप लोगों को, कुछ टॉपिक्स ऐसे हैं जो आप लोगों को अच्छे से तैयार कर लेने चाहिए किसी भी एग्जाम के लिए, जो रिसेंटली अभी आप लोगों के एग्जाम आने वाले हैं, जैसे कि सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट। क्यों? क्योंकि आप लोगों को पता है काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में था ये, तो इसके चलते आप लोगों को ये टॉपिक तो तैयार करना है। इसी के साथ में पॉलिटी का टॉपिक जो है वो सिटीजनशिप आप लोगों को तैयार हो जाना चाहिए। पार्ट सेकंड में अगर ये बता दिया, पार्ट थर्ड में आप लोगों को फंडामेंटल राइट सारे ही कवर करने हैं काफ़ी डिटेल में, इसीलिए पॉलिटी में काफ़ी डिटेल में पढ़ा रखे हैं। पार्ट फोर में आप लोग जाएंगे तो डीपीएसपी बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है अभी, फंडामेंटल ड्यूटी के ऊपर बहुत सारी बातें अभी की गई यहाँ पर कि फंडामेंटल ड्यूटी को कैसे इंप्लीमेंट करना है उसके ऊपर बात की गई। प्रेसिडेंट के इलेक्शन अभी हुए हैं उसके बारे में, वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन अभी आप लोगों को देखने को मिले, जहाँ जहाँ पर भी नई नई अपॉइंटमेंट हुई हैं उसके बारे में। लोकपाल लोकायुक्त जो है काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है रिसेंटली अभी केरला की वजह से, आप लोग इसको भी समझ सकते हैं यहाँ पर। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनके बैकग्राउंड से क्वेश्चन आप लोगों के मेंस में भी आप लोगों के आंसर राइटिंग के क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर जब भी ये टॉपिक पढ़ाता हूँ उनको ध्यान से सुना करो ताकि लंबे समय तक आप लोग उनको याद रख पाओ। ओके, जम्मू एंड कश्मीर की प्रॉब्लम के बारे में आप लोगों ने कई बार सुना होगा और आर्टिकल 370 जो है उसके बारे में बार बार बात की जाती है कि जम्मू एंड कश्मीर से आर्टिकल 370 हटाया गया वहाँ पर सिचुएशन को चेंज करने के लिए, पर ग्राउंड लेवल पर आज तक भी सिचुएशन जो है वहाँ पर चेंज नहीं हुई है।
ना ही तो वहाँ पर मुस्लिम कम्युनिटी कंफर्टेबल फील कर रही है और ना ही वहाँ पर हिंदू, यानी कि जो आप लोगों ने देखा कि एक तरीके से जो कम्युनिटी वहाँ से छोड़कर आई, जिसके ऊपर अभी तक कश्मीर फाइल मूवी भी आई, तो वो कम्युनिटी भी वहाँ पर कंफर्टेबल फील नहीं कर रही है। रिसेंटली कई सारे अटैक भी किए गए जिसकी वजह से यहाँ पर और ज़्यादा उनको वहाँ से निकलने की लगी है ताकि कल को जान ना चली जाए। क्योंकि आप लोगों ने सुना होगा, सुना कि आप लोगों ने इसको फील भी कर सकते हैं कि जान है तो जहान है, अगर इंसान की जान ही नहीं रहेगी तो फिर इस जहान का क्या करेगा, तो काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। अभी जो राइटर हैं उनके द्वारा जो सबसे बड़ी बात बोली गई कि जम्मू एंड कश्मीर के अंदर में आज की डेट में भी जो प्रॉब्लम चल रही है उसका सोल्यूशन क्यों नहीं निकला। आप लोग ये सोचो कि आप लोग एक परिवार के अंदर रहते हैं, उस परिवार के अंदर में टोटल मिलाकर दस लोग हैं। दस लोग में से अगर मैं बात करूं, बाबा दादी हो गया और मम्मी पापा हो गया, इनको निकाल दो, अब छः और बच गए, छः उनके बच्चे हैं बेसिकली, और उन बच्चों की किसी की भी आपस में नहीं बनती है, वो सारे एक दूसरे से लड़ने के लिए तैयार रहते हैं। तो क्या उस घर में कभी भी एकजुटता आ पाएगी, उस घर में शांति आ पाएगी? तो इसके बहुत ही कम चांसेस हैं जब तक कि उन बच्चों को रेस्पॉन्सिबिलिटी फील न कराई जाए। हमारे देश में सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि माँ बाप जो हैं आखिरी दम तक बच्चों को पालते हैं, पर लेकिन रियलिटी यहाँ पर यह है कि उनको समझना चाहिए कि अगर पूरा फोकस उनका बच्चों पर इस तरीके से रहेगा तो बच्चा बिल्कुल ऐसे ऐसे अंडा नहीं होता है, अंडा तोड़कर चूजे को बाहर निकलता है, तो उसको खुद से चटपटाने दो, उसके पंख मजबूत हो जाते हैं, वो अपना आप निकल जाता है। अगर आप लोग उसको अंडे को तोड़ दोगे कि आसानी से बाहर निकल जाए, वो चूजा निकलते ही मर जाएगा। क्यों? क्योंकि उसकी बॉडी के अंदर में जो इम्यून सिस्टम है वो हम लोगों ने डेवलप ही नहीं होने दिया। तो ये सिचुएशन आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से मतलब कहने का मेरा यहाँ पर मतलब ये है कि एक नहीं तरीके से एक ही इंसान को थोड़ा सा टाइम देना चाहिए उसको चीज़ों को समझने का। तो यहाँ पर बात करें, जैसे मैंने बच्चों के बारे में आप लोगों से बात की, वो सेम पैटर्न आप लोग यहाँ पर इंप्लीमेंट कर सकते हैं सोसाइटी के अंदर में। जम्मू एंड कश्मीर के अंदर में जो बोला गया कि इंटर कम्युनिटी जो बॉन्ड है वो अगर आप लोग स्ट्रेंथन करें, उनको रिस्टोर करें एक दूसरे में ट्रस्ट और कॉन्फिडेंस, वो एक दूसरे के साथ में रहने के लिए तैयार रहें, तो यहाँ पर तब प्रॉब्लम का सोल्यूशन जो है वो निकलता हुआ नजर आएगा। आज भी जम्मू एंड कश्मीर का कोई इंसान जो है वो वहाँ से निकल कर आता है और वो मार्केट में आकर बोलो कि मुझे रूम चाहिए, और वो बोल दे कि मैं मुस्लिम हूँ या फिर जम्मू एंड कश्मीर का हूँ, तो उसको रूम नहीं मिलेगा। ये कंडीशन आज के डेट में आप लोग कई जगह देखने को मिलती है और बहुत सारे ऐसे इंसिडेंट अभी रिसेंटली देखने को मिले। तो इसके ऊपर काम करना है, कम्युनिटी को साथ में लेकर चलना है। जब कम्युनिटी साथ में रहते हैं, बैठते हैं एक जगह, खाते और पीते हैं, तो प्यार आराम से उनके अंदर बढ़ने लगता है और सोल्यूशन ओरिएंटेड माइंड यहाँ पर होने लगता है। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। यानी कि सीधा सीधा मतलब यहाँ पर क्या पर्पज क्या है बोलने का चीज़ों को, कि ये है कि जब लोग ही एक दूसरे के साथ में बात नहीं करेंगे, एक दूसरे के साथ में अनकंफर्टेबल फील करेंगे, तो कितने भी ही कानून बना लेना, कितने भी आप लोग यहाँ पर एक तरीके से अपने घोड़े नचा लेना, पर रियलिटी में ग्राउंड लेवल पर सोल्यूशन निकलता हुआ नहीं नजर आएगा। क्योंकि ये तो तय है जो भी पॉलिटिशियन अब तक वहाँ पर रहे हैं उन्होंने कभी सोल्यूशन निकालने के बारे में सोचा नहीं है, बस जैसी स्थिति चल रही है उसको चलने दो और बनाए रखे और सेंट्रल गवर्नमेंट से पैसा उखाड़ निकालते रहो, और या फिर अगर नहीं दे रही है तो फिर जो टेररिस्ट एक्टिविटी है उनको एक पनाह दे दो, जिसकी वजह से दिक्कतें देखने को मिल रही हैं। तो ये कॉन्टीन्यूसली यहाँ पर बोला गया कि सोसाइटी में मिलकर एक साथ में अगर काम करें कम्युनिटी में, कि उनको लगे कि हाँ हिंदू कम्युनिटी के साथ में गलत हो रहा है, हिंदू को लगे कि हाँ मुस्लिम के साथ में गलत हो रहा है, तभी मिलकर यहाँ पर सोल्यूशन निकल पाएगा, वरना इस पैटर्न में सोल्यूशन नहीं निकलेगा।
आप लोग इसके बारे में क्या सोचते हैं, आप लोग अपनी राय बता सकते हैं। कुछ और इंपॉर्टेंट न्यूज़ मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ जो कि आप लोगों को बड़े ध्यान से सुननी है। बात की जा रही है लाल कान वाला ये स्लाइडर कछुआ, यानी कि एक स्लाइडर ये टर्टल है जो कि रिसेंटली काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। ये उतना ही हरामी है जितने हरामी यूएसए कंट्री आप लोगों को देखने को मिलेगा, क्योंकि वहीं का ही ये नेटिव आप लोगों को देखने को मिलेगा यूएसए और मैक्सिको का। अभी फिलहाल अगर इसके बारे में बात करें, ये इंडियन जो बायोडाइवर्सिटी है उसके लिए खतरा बन गया ये। आप लोग बोलोगे क्या बात कर रहे हो, मतलब एक कछुआ हमारी बायोडाइवर्सिटी के लिए खतरा बन गया। जी हाँ, इसके पीछे रीज़न है क्योंकि जब इनका बढ़ने की बारी आए तो ये काफ़ी फास्ट तरीके से बढ़ते हैं, काफ़ी बड़े हो जाते हैं यहाँ पर जल्दी और प्रोड्यूस करते हैं बहुत सारे बच्चे, जिसकी वजह से मार्केट में इन्हीं के इनके बच्चे दिखाई देते हैं। जब बच्चे इतने सारे होंगे तो खाने के लिए इनको खाना भी चाहिएगा, नेस्ट भी बनाना पड़ेगा इसको, तो इसकी वजह से जो हमारे लोकल कछुए बेचारे उनको कुछ नहीं मिलता है, तो ये दिक्कतें देखने को मिलती है। इसी के साथ में डिजीज़ भी यहाँ पर ट्रांसफर होने के चांसेस रहते हैं, क्योंकि ये एक ऐसी सोसाइटी में से आते हैं निकल कर जहाँ का मौसम काफ़ी डिफरेंट है, जहाँ के पेड़ पौधे काफ़ी डिफरेंट है, जहाँ की ज़मीन काफ़ी डिफरेंट है, और यहाँ पर आकर अब ये रह रहे हैं, तो उसकी वजह से दिक्कतें देखने को मिल सकती है। ये जो नेटिव है यूएसए और मैक्सिको के देखने को मिलेंगे। साइंटिफिक जो नेम है यहाँ पर, ये है यहाँ पर इनका जो है टेक में स्क्रिप्टा एलिगेंस, ठीक है। तो ये आप लोग देखिएगा आईयूसीएन यानी कि international union of conservation of nature के अंदर लीस्ट कंसर्न है, और दिक्कत बहुत सारी देखने को मिल रही है कि इनके हैबिटाट जो है, इनके रहने की जगह जो है वो डिस्ट्रक्ट हो रही है, जिसकी वजह से प्रॉब्लम निकल कर आ रही है, ठीक है। तो ये ऐसे क्वेश्चन कई बार UPSC आप लोगों से पूछ लेती है, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। एक स्कीम आप लोग यहाँ पर तैयार हो जाएगी, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना। नाम से ही आप लोग पता लगा सकते हैं कि गरीबों का कल्याण करने के लिए एक स्कीम हमारे देश में चलाई गई। तो सबसे पहले तो ये स्कीम क्यों चलाई गई, क्योंकि हमारे देश में सबसे बड़ा मुद्दा निकल कर आया कि किस तरीके से जो गरीबों का फ़ायदा पहुंचाना है जब कोविड नाइन्टीन की वजह से देश के अंदर लॉकडाउन लगा हुआ था। तो उस लॉकडाउन के टाइम पर यहाँ पर बहुत सारे लोगों के लिए स्कीम चलाई गई, फार्मर्स के लिए, वुमेन्स के लिए, विडोज़ के लिए, प्राइवेट एम्प्लॉयज़ को भी यहाँ पर कुछ सपोर्ट प्रोवाइड कराई गई। तो दुनिया भर की स्कीम यहाँ पर निकल कर आई। तो उसी के बारे में बात कर रहे हैं। अभी गवर्नमेंट के द्वारा क्या किया गया, इस स्कीम को 30 सितंबर से आगे बढ़ाने की बात की जा रही है। 30 सितंबर से आगे बढ़ाने की बात की जा रही है क्योंकि यहाँ पर बोला जा रहा है कि अभी और ज़्यादा फायदा लोगों तक पहुँचना चाहिए। इंटरेस्टिंग चीज़ है, जब कोविड नाइन्टीन के लिए इसको लॉन्च किया गया मार्च 2020 में, तो बोला गया था कि 3 महीने के लिए लगभग जो है इसको लॉन्च करना है, ठीक है। पर लेकिन फिलहाल के टाइम पर अगर आप लोग देखोगे यहाँ पर ये 3 महीने से बढ़ते बढ़ते यहाँ पर ये मार्च 2022 की बात की जा रही है। अभी हम लोग कहाँ पहुँच चुके हैं इससे आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं। 5 किलोग्राम फ्री फूड ग्रेन लोगों को प्रोवाइड कराया गया ताकि उनकी लाइफ जो है वो थोड़ी सी बेटर होती है, आप लोगों को नजर आए। वैसे तो आप लोगों को पता है हमारे देश में नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट भी है, पर लेकिन सारी चीज़ें यहाँ पर ये फुलफिल नहीं कर सकता है, तो इसलिए ज़रूरी है यहाँ पर कि अलग से इसके एडिशनल में हम लोगों ने चीज़ें प्रोवाइड कराई की ताकि लोग जो है गरीब तबका जो सेशन का है वो यहाँ पर थोड़ा सा कंट्रोलिंग में आए इसके तरीके से, ठीक है। इसी के साथ में जो सब्सिडी पर यहाँ पर जो फूड प्रोवाइड कराया जाता है नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के तहत, वो तो कवर कर ही रहा है यहाँ पर। ये आप लोगों को अलग से चीज़ें जो है वो एडिशनल है यहाँ पर, ऐसा नहीं है कि जिसको नेशनल फूड सिक्योरिटी के तहत यहाँ पर राशन मिल रहा है उसको उसके तहत नहीं मिलेगा, नहीं, ये बिल्कुल गलत है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो तीन महीने के लिए चलाई गई स्कीम जो है यहाँ पर आज के में जो आप लोग देखते हैं तो कहाँ से कहाँ पर जो है ये पर्टिकुलर जो स्कीम पहुँचती जा रही है, जिसकी वजह से ये न्यूज़ में भी है। ये कुछ बेसिक स्लाइड भी है, पाँच किलोग्राम देने की बात की गई, अस्सी करोड़ बेनिफिशरी है यहाँ पर। तो इसके चलते यहाँ पर ये कई सारी चीज़ें हैं। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना में पैसे की बात की गई तो कितना लगेगा, कितने सारे लोगों को फायदा हो जा रहा है, छब्बीस लाख करोड़ की बात की गई यहाँ पर, वो छब्बीस हज़ार करोड़ की, ठीक है, ये इसकी वजह से आप लोग समझ सकते हैं। तो इंपॉर्टेंट चीज़ है यार ये, ऐसी ऐसी स्कीम आप लोगों से कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाए, फिर बोलो क्वेश्चन कहाँ से आ गया, तो उसको कोई तुक बनता नहीं है। तो एक बार बैठकर ढंग से चीज़ों को तैयार कर लो, ठीक है। बात की जा रही है यहाँ पर इलीगल लोन ऐप। आप लोगों ने देखा होगा कि एक मिनट में लोन ले लो, तो किसी भी ऐसी चीज़ों के चक्कर में नहीं पड़ना है जिसको आप लोग शॉर्टकट बोलते हो, खासकर उसके चक्कर में कभी नहीं पड़ना है, वरना आप लोग कभी ना कभी अपनी जो ज़िंदगी में कुछ ना कुछ चीज़ें जो हैं वो हमेशा कटवाए मिलोगे इनके चक्कर में, शॉर्टकट के चक्कर में। तो उससे बचना है तो आप लोग अपने को सतर्क रखना है। तो यहाँ पर अभी जो मोटे मोटे तौर पर देखें माना जा रहा है कि साठ हज़ार के करीब इलीगल जो लोन ऐप है हमारे देश में चल रहे हैं यहाँ पर, जिनकी लिस्ट तैयार की गई है। अवैध तरीके से क्या करते हैं यहाँ पर, ये एक तरीके से बोलते हैं कि लोन के बारे में बात की जाती है और फिर पैसा ठगने का पूरा समाधान यहाँ पर ये कर लेते हैं। तो हमारी फाइनेंस मिनिस्ट्री ने आरबीआई को बुलाकर बोला कि भाई साहब तुम सॉल्यूशन निकालोगे या फिर हम अपने हिसाब से काम करें। आरबीआई ने बोला कि काम तो हमारा है तो हम करेंगे, आप क्यों टेंशन ले रहे हो। तो इसके चलते आरबीआई के द्वारा लिस्ट तैयार की गई और कोशिश की जा रही है कि सारे ऐप जो हैं वो ऐप प्ले स्टोर से हटे और इनकी जो एक तरीके से कंडीशन जो है वो ख़राब हो गई यहाँ पर, उसको मॉनिटर करें। तो यहाँ पर जो ministry of finance, reserve bank of India और ministry of electronics and information technology मिलकर यहाँ पर काम कर रहे हैं ताकि सिचुएशन को सुधारा जा सके। मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट जो है वो भी आइडेंटिफाई कर रही है कि कोई कंपनी ऐसी है डिरजिस्टर हो रही है जो कि गलत तरीके से काम कर रही है, उसके ऊपर काम किया जाए। तो ये ज़रूरी है क्योंकि अगर हम लोगों ने इनको कंट्रोल नहीं किया तो हमारे सिस्टम में ऑलवेज लूप होल नजर आएंगे। तो लूप होल को कैसे दूर करना है, मेन पर्पज यहाँ पर ही है, ठीक है। तो ये एक तरीके से समझ सकते हैं ताकि सिचुएशन को हैंडल किया जा सके, वरना ये चीज़ें ऐसी ही चलती रहेंगी। अगर कोई भी ऐसी चीज़ रोकनी है ना यार, सबसे ज़्यादा हम लोगों को भी अवेयर रहना पड़ेगा। जब तक हम लोग अवेयर नहीं रहेंगे कोई ना कोई हमारा इसी तरीके से जो है वो नहीं एक तरीके से नुकसान करता रहेगा, हमारा बेवकूफ़ बनाता रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट जो न्यूज़ है यहाँ पर बात की जा रही है tree outside forest in India initiative, यानी कि फॉरेस्ट के बाहर भी हम लोगों को पेड़ लगाना है, उसके बारे में बात की जा रही है। जैसे मैंने कंपेन चलाया था hashtag S L V army planting tree, तो बहुत सारे बच्चों के द्वारा सोशल मीडिया पर अलग अलग फेसबुक पर, ट्विटर पर, टेलीग्राम पर, सॉरी टेलीग्राम पर नहीं ट्विटर पर मिली, ठीक है, और इंस्टाग्राम पर बहुत सारी चीज़ें मेरे साथ में शेयर की थी। कईयों की चीज़ें मैंने आप लोगों के साथ में भी शेयर की थी। तो आप लोग पेड़ लगा सकते हैं जब भी आप लोगों को मौका मिले, काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ होती है। तो इसके चलते हाँ ये पहले तो पूछ ले कि tree outside forest in India initiative किसके द्वारा लॉन्च किया गया है।
तो ministry of information, ministry of जो environment and forest and climate change के द्वारा मिलकर लॉन्च किया गया यूएसए के साथ में। तो देखा यूएसए बोल देगा कि मोदी जी मैंने आपको बोला था कि हेल्प करेंगे, देखो पेड़ लगाने में हेल्प कर दिया, पैसे मत मांगना, ठीक है। <laughs> वैसे कौन है मिनिस्टर आज के डेट में आप लोगों को ये बताना है। तो कार्बन सीक्वेस्ट्रेशन यानी कि इन्वायरमेंट में जो कार्बन आ रहा है उसको कैसे कंट्रोल करना है, ठीक है, लोकल कम्युनिटी को कैसे साथ में लेकर चलना है और क्लाइमेट रेजिलिएंट चीज़ें बनानी है एग्रीकल्चर के लिए ताकि ज़्यादा प्रॉब्लम देखने को नहीं मिले। इसमें अभी जो है पार्टिसिपेट कौन कर रहे हैं, आंध्र प्रदेश, आसाम, हरियाणा, उड़ीसा, राजस्थान, तमिलनाडु और उत्तर प्रदेश, ये राज्य टोटल सेवन राज्य आप लोगों को पार्टिसिपेट करते हुए नजर आएंगे। जो इसमें फार्मर जो है और कंपनी जो प्राइवेट जो इंस्टीट्यूशन है वो साथ में आ रहे हैं और कोशिश करेंगे कि लगभग 28 लाख हेक्टेयर जो ज़मीन है उसमें यहाँ पर एडिशनल फॉरेस्ट लगाया जा सके, क्योंकि जल ही जीवन है और जल जो है वो कौन लाएगा, वो लाएगा वन यानी कि पेड़ पौधे। हम लोग इसी चीज़ को इग्नोर करते हैं जिसकी वजह से दिक्कत देखने को मिलती है। तो इसके ऊपर काम करने के लिए जो मिनिस्ट्री के द्वारा ये प्रोग्राम बनाया गया और यूएसए के साथ में मिलकर हम लोग काम कर रहे हैं, तो वो देखो कितना अच्छा रिजल्ट लेकर आता है, ठीक है। तो पता होना चाहिए इसके बारे में थोड़ी बहुत बातें कम से कम। ये आर्टिकल समझने से पहले एक शब्द है यहाँ पर जिसका नाम है कैटासिया, ठीक है। तो यहाँ पर कैटासिया यानी कि कैटासियन एनिमल के बारे में बात करें तो जैसे व्हेल हो गया, डॉल्फिन हो गया और इसी के साथ में प्रोस्पेसिस, ये पर्टिकुलर जो आप लोगों को जानवर देखने को मिलेंगे, यानी कि मछली टाइप में आप लोग बोल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर प्रपोइज, इसी के साथ में डॉल्फिन और व्हेल्स। अभी यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि स्टेन ऑफ बर्ड फ्लू जो कि यहाँ पर जो यूरेशियन एच फाइव एन वन ये अभी यहाँ पर देखने को मिल रही है कई सारे जानवरों के अंदर में। तो ये माना जा रहा है कि इसकी वजह से यहाँ पर जो मेरीन इकोसिस्टम है वो खराब हो सकता है। सोचो कि एक मछली को बीमारी हो गई, जिस पानी में वो रह रही है वो पूरे पानी को, तालाब को गंदा कर सकती है, तो उसकी वजह से कितने सारे आदमी जो हैं वो दुनिया में जिनकी डेथ हो सकती है, वो समझने वाली बात है यहाँ पर। तो इसके ऊपर यहाँ पर काम करना है, क्योंकि अगर बात करें पोलर से लेके इक्वेटर तक ये बोला गया है कि आज के डेट में हर जगह प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, जिसके चलते यहाँ पर अगर कल को कोई ऐसी सिचुएशन हुई तो बहुत ही बड़े वाले कंडीशन यहाँ पर होनी है, ठीक है। तो उसी के बारे में यहाँ पर ये बात की है। तो जो, जो भी ये मछली है यहाँ पर तो कैसे चीज़ों को लेकर चला जाए उसको देखा जा रहा है, ठीक है। क्वेश्चन है यहाँ पर, क्वेश्चन आप लोगों को अभी बताऊंगा, पहले कुछ और न्यूज़ हम लोग देख लेते हैं। और सी सेट का भी क्वेश्चन आप लोगों को देखने को मिलता है, तो सीरीज वाला क्वेश्चन है यहाँ पर जो आप लोग को अटेम्प्ट करना है। मैं आशा करता हूँ कि आप लोग इसका आंसर जरूर दोगे। और डेली पीडीएफ में आप लोगों को आंसर भी मिल जा रहा है, आप लोग उसको डाउनलोड करके देख सकते हैं। मैं भूल गया लगाना, वरना यहाँ पर भी आप लोगों के लिए लगा देता आंसर, ठीक है। तो इसको आप लोग अटेम्प्ट करना, सीरीज में यहाँ पर नंबर क्या आएगा, ओके। इंस्टेंट न्यूज़ जो नेशनल लेवल की है, तो आप लोगों को पता है प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब जो हैं उन्होंने यहाँ पर एलिजाबेथ जो ट्रूस से बात की यहाँ पर, ठीक है। एलिजाबेथ की जो एक तरीके से यूके की काउंटर पार्ट जो है एलिजाबेथ ट्रूस, ठीक है। यूके जो है वो उनके सॉरी जो हमारी कंट्री में यूनियन होम मिनिस्टर हैं, यूनियन मिनिस्टर हैं हरदीप सिंह पुरी, ठीक है। तो ये एक तरीके से अर्बन जो अफेयर वाली मिनिस्ट्री इनके पास में आप लोगों को देखने को मिलेगी। इनके द्वारा भी स्वच्छ अमृत महोत्सव सितंबर 17 से लेके 2 अक्टूबर तक का यहाँ पर ये इसके ऊपर काम करना है। तो आगे भी ये इस्तेमाल होगा, आगे भी न्यूज़ होगा, तो इसके बारे में याद रखेगा।
National conference on sustainable coastal management कहाँ पर हुई है? तो भुवनेश्वर उड़ीसा के अंदर में हुई, कब से कब तक? 10 से लेके 11 तक का, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। हमारे देश की जो एम्बेसी है बीजिंग के अंदर यानी कि चाइना के अंदर, उसने बहुत बड़ी बात बोली है कि कल को चलकर आप लोगों को प्रैक्टिस करने के लिए अगर चाइना में प्रैक्टिस करनी है तो आप लोगों को यहाँ से लाइसेंस लेना पड़ेगा प्रैक्टिस के लिए चाइना के अंदर में, जो कि काफ़ी टफ हो सकता है। तो क्यों ना अपने देश के अंदर ही यहाँ पर चीज़ों को एंजॉय किया जाए, ज़्यादा बाहर जाकर परेशानी उठाने की जरूरत नहीं है, खासकर प्रेजेंट टाइम पर। प्राइम मिनिस्टर, क्योंकि अभी यूक्रेन के बच्चे पता है आप लोगों को यहाँ पर उनको पास लाया, उनको बाहर लाया गया वहाँ से, पर लेकिन यूक्रेन के अंदर सिचुएशन ऐसी नहीं है कि वहाँ पर इंसानों को पढ़ने भेजा जा सके, ठीक है। प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब के द्वारा सेंटर स्टेटिक साइंस जो कॉन्क्लेव इन अहमदाबाद यहाँ पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू यहाँ पर लॉन्च किया गया। इंडिया के बारे में बात करें तो इंडिया जो ईस्टर्न मो-, ईस्टर्न मोस्ट जो मिलिट्री, इसी मिलिट्री गार्गिसन, ठीक है, तो यहाँ पर जो बेसिक गैरिसन आप लोग इसको बोल सकते हैं, इसका मतलब क्या होता है? सैन्य छावनी, तो उसके बारे में बात की जा रही है। उसका नाम जो है अरुणाचल प्रदेश के अंदर में ये बिपिन रावत साहब के नाम पे रखा गया है, तो इसकी वजह से न्यूज़ में है। जो चीफ मिनिस्टर भूपे जो यहाँ पर भूपेश बघेल हैं उनके द्वारा यहाँ पर दो नए डिस्ट्रिक्ट ऐड किए गए, जिसकी वजह से थर्टी थ्री डिस्ट्रिक्ट हो गए। जैसे यहाँ पर सबसे पहले बात करें तो यहाँ पर ये है मानेंद्रगढ़, ठीक है, इसी के साथ में ये चमेरी, ये इसी का एक ही का नाम है भरतपुर, और दूसरा यहाँ पर शक्ति, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। तो सीएम बताई दिया आप लोग को, तो कुछ कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। अभी रिसेंटली एक इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है जिनका नाम था यहाँ पर ब्रजबाल लाल, तो उनकी डेथ हो गई 101 साल की उम्र में, तो बहुत ही शानदार ज़िंदगी यहाँ पर जी कर गए हैं, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं। और ये आर्कियोलॉजिस्ट थे, ठीक है। गुजरात के अंदर में अभी यहाँ पर सिनेमेटिक जो टूरिज्म पॉलिसी लाई जा रही है ताकि टूरिस्ट एक्टिविटीज़ को और ज़्यादा बढ़ाया जा सके, ओके। ये जो न्यूज़ है मैंने डिस्कस की थी ट्रेड पॉलिसी पिलर IPEF के बारे में, तो याद रखिएगा 2019 जो बेस सॉरी जो अभी आप लोगों से डिस्कस की है तो उसके बारे में याद रखिएगा। तो यहाँ पर ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिसके चलते क्वेश्चन भी आप लोगों से बन जाता है। तो चार पिलर पर काम कर रहा है, चार में से एक पिलर से जो है यहाँ पर अगर बात करें तो हम लोगों ने अपना हाथ खींच लिया। और सबसे बड़ी बात ये यूएसए के अंदर ही चीज़ें हो रही थी, ठीक है। चार्ल्स जो यहाँ पर थर्ड है यहाँ पर, जो कि काफ़ी लंबे समय से बेरोजगार थे, अभी उनको रोजगार मिल गया। तो यहाँ पर नए मोनार्क देखने को मिलेंगे। यहाँ से क्वेश्चन क्या बन सकता है अगर आप लोगों से पूछे, एक साइड में मोनार्क है और एक साइड में पार्लियामेंट्री सिस्टम है, तो मोनार्क वर्सेस पार्लियामेंट्री सिस्टम जो है वहाँ से भी क्वेश्चन आप लोगों के बन सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर तो याद रखिएगा हमारी कंट्री का पार्लियामेंट्री सिस्टम है हमारी कंट्री में, जो कि एक अच्छा सिस्टम फॉलो करते हैं हम लोग। यूके का जो चार्ल्स थर्ड जो है वो नेम विलियम्स, कैट जो है वो प्रिंसेस, वो यहाँ पर प्रिंस और प्रिंसेस ऑफ वेल्स आप लोगों को देखने को मिलेंगे, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगर इंपॉर्टेंट लोकेशन के बारे में बात करते हैं, यहाँ पर बात की जा रही है किसके बारे में, ये मध्य प्रदेश के बारे में। डिकन सोनिया जो है यहाँ पर एक पर्टिकुलर जीव मिला है, ये माना जाता है कि पृथ्वी पर सबसे पहले इसका जन्म हुआ था, तो अभी मध्य प्रदेश के अंदर में यहाँ पर ये माना जा रहा है इसके अवशेष मिल रहे हैं, जिसके चलते यहाँ पर इसके बारे में बातें हो रही हैं, ठीक है। तो कैपिटल के अंदर में यहाँ पर आप जो इसकी कैपिटल है भोपाल देखने को मिलेगी। चीफ मिनिस्टर जो है शिवराज सिंह चौहान है, जो कि ये कुछ ऐसा सिस्टम देखने को मिलेगा, माना जा रहा है पृथ्वी पर सबसे पहले यहाँ पर ये इस तरह का क्रिएचर जो है वो आया था, ठीक है।
क्वेश्चन है आप लोगों के सामने यहाँ पर जो यूनियन मिनिस्ट्री है जिसके द्वारा ऑर्गेनाइज कराया गया European Union India green hydrogen forum. तो आप लोगों को यहाँ पर ये बताना है यहाँ पर ये कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर आप लोगों को देखने को मिला। तो ग्रीन हाइड्रोजन की बात की जा रही है तो कॉमन सेंस होगा वैसे, तो यहाँ पर कौन सी मिनिस्ट्री है, मिनिस्ट्री ऑफ पावर, पावर है, ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ न्यू और रिन्यूएबल एनर्जी, एक्सटर्नल अफेयर, और इसी के साथ में यहाँ पर बात की जा रही है ministry of commerce and industry, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है यहाँ पर बात की जा रही है यूनिफॉर्म सिविल कोड जो है वो जज रंजना प्रसाद देसाई किसके द्वारा हेड किया जा रहा है, गुजरात, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड या कर्नाटका। तो सेटअप किया गया किसके राज्य के अंदर में, ठीक है, तो यहाँ पर उत्तराखंड है और यहाँ पर रिन्यूएबल एनर्जी, ओके। आगे चले यहाँ पर ये पर्टिकुलर जो शब्द है इसके बारे में भी आप लोगों से मैं बात करूंगा। बेसिकली यहाँ पर इसके बारे में बात क्या की जा रही है पहले आप लोग ये समझिए। ये एक सोलर पावर जो एरियल जो व्हीकल है जिसको यूएवी बोलते हैं, इसका नाम है कमिंसिंग 50, ठीक है। तो ये कौन सी कंट्री के द्वारा यहाँ पर लॉन्च किया गया है ये आप लोगों से पूछा गया है। तो सबसे ज़्यादा काम ऐसे कौन कर रहा है, तो वो है यहाँ पर चाइना, ठीक है। इसी के साथ में बात करें कौन सा स्टेट है जो कि national conference on the sustainable coastal management के बारे में बात करता है। वीडियो को पॉज करके आंसर दो तभी आंसर देखिएगा। तो यहाँ पर आंसर कौन सा है फिलहाल, ये है उड़ीसा, तो ये इंपॉर्टेंट है। बाकी ये क्वेश्चन आप लोगों को बता दिया, इसका आंसर आप लोगों को देना है, इसको एक बार सीरीज को कंप्लीट करना, तो कंप्लीट आंसर यहाँ पर क्या होगा वो आप लोगों को बताना है, ठीक है। तो इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। पांच नए शब्द जो कि आप लोग इंग्लिश को इंप्रूव करने का काम करेंगे, इनको आप लोग अपनी डिक्शनरी में ऐड कर सकते हैं और इससे स्पीकिंग भी आप लोग की इंप्रूव होगी क्योंकि वोकेबलरी के ऊपर ही वो टिकी होती है। बेडनाज है यहाँ पर, परिहास एक तरीके से नहीं बातें करना, कई बार मजाक करना आप लोग बोल सकते हैं चीज़ों को, ठीक है। तो उस तरीके से आप लोग बोल सकते हैं, ह्यूमर भी बोल सकते हैं चीज़ों को किस तरीके से प्रेजेंट किया जाना, ठीक है। मैलो यानी कि मधुर, मेलो ड्रामा आप लोगों ने सुना होगा, ठीक है। एक्सरेटेड जो यहाँ पर आलोचना करना आप लोग इसको बोल सकते हैं, ठीक है। प्रोटेक्टेड फैला हुआ, एपोथेसिस ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। उत्कृष्ट यानी कि एक तरीके से ना काफ़ी पीक या ऊंची चोटी, या फिर आप लोग बोल सकते हैं एक, एक काफ़ी एक अच्छी चीज़ भी आप लोग बोल सकते हैं अगर देखा जाए तो, ठीक है। तो ये इस तरीके से था यहाँ पर, शानदार तरीके से आंसर दिए गए यहाँ पर जो कि आप लोगों के सामने है। और चार्ल्स जो है इनके बारे में बात की थी जो कि बेरोजगार थे, अब इनको जॉब मिल गई है, तो मैंने आप लोगों से बातें की थी। डिस्कशन कैसा रहा एक बार रिव्यू जरूर करना, और लंबे समय तक याद रखना चाहते हैं इन चीज़ों को, और कोशिश करो कि टाइम से अपना शेड्यूल फॉलो करना स्टार्ट करो, वरना सारी चीज़ें यार चलती रहती हैं, ठीक है। ज़िंदगी में अगर सही तरीके से सही डायरेक्शन में सही टाइम पर पहुंचना चाहते हो तो आप लोगों को अपने ऊपर काम करना पड़ेगा। अगर काम नहीं करोगे तो सारी चीज़ें यहीं पर धरी की धरी रह जाएंगी। तो इसलिए कोशिश करो कि अपने शेड्यूल को फॉलो करो। कल का शेड्यूल क्या था वो जरूर बताना, एक सेकंड लगेगी। आज का शेड्यूल क्या है, किस तरीके से फॉलो करना चाह रहे हो, एक बार पब्लिकली लिख लेना, ठीक है। तो इसके चलते अगर लगता है मॉर्निंग में शेड्यूल फॉलो नहीं हो पा रहा है तो सोचो कि आप लोग ये काम क्यों कर रहे हो। अगर इतना सा भी काम आप लोग नहीं कर पा रहे हो तो फिर चीज़ें आगे कैसे चलेंगी। आगे तो पूरा डिस्ट्रिक्ट संभालना है, घर भी संभालना है, अपनी सेहत भी संभालनी है, तो कम से कम अभी से ही आप लोगों को ये चीज़ें मैनेज करनी सीखनी पड़ेगी, ठीक है। तो ये थी कुछ बातें, फीडबैक जरूर देना जैसा भी लेक्चर लगा। नेक्स्ट लेक्चर मिलता हूँ, तब तक के लिए बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।